हरे कृष्णा, आप सभी भक्तों का हार्दिक स्वागत है हमारे इस कोर्स में जिसका नाम है गीता अवलोकन। हम अध्याय दस का, जिसका शीर्षक है श्री भगवान का ऐश्वर्य, गीता के इस दसवें अध्याय का वर्तमान में भी अध्ययन कर रहे हैं। आज की ये कक्षा हमारी इकसठवीं कक्षा है और अध्याय दस पर यह हमारा चौथी कक्षा है। मंगलाचरण प्रार्थनाओं से कक्षा का आरंभ करेंगे। ओम अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानञ्जनाशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपः कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकम्। वन्देऽहं श्रीगुरोः श्रीयुतापदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च। श्रीरूपं साग्रजातं सहगणरघुनाथान्वितं तं सजीवम्। साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादान् सहगणललिता श्रीविशाखान्वितांश्च। हे कृष्ण करुणा सिन्धो दीनबन्धो जगत्पते, गोपेश गोपिकान्त राधाकान्त नमोऽस्तु ते। तप्तकाञ्चन गौराङ्गी राधे वृन्दावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्णा कृष्णा, हरे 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 राम हरे राम राम राम, हरे हरे। आप सभी भक्तों का बहुत बहुत स्वागत। एक बार फिर अध्याय दस का अवलोकन मानचित्र आपके सामने स्लाइड पे दिखाई दे रहा है इस समय। और हम इस अध्याय के चार विभाग दिखा रहे हैं इस स्लाइड में, जिसमें से तीन विभाग हम अपनी पिछली कक्षाओं में पूरी तरह उन पर अध्ययन कर चुके हैं। पहले विभाग में भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को बताते हैं कि कैसे उनको जानना बहुत कठिन है और कैसे भगवान श्री कृष्ण सभी वस्तुओं का, सभी प्राणियों का, सभी जीवों का उद्गम स्रोत है। और दूसरे विभाग में भगवान श्री कृष्ण ने चतुश्लोकी गीता प्रस्तुत की। उस गीत, उस, उन चार श्लोकों में भगवान श्री कृष्ण ने शुद्ध भक्ति की व्याख्या की और यह बताया कि कैसे शुद्ध भक्ति की जानी चाहिए और शुद्ध भक्ति करते हैं तो उसका परिणाम क्या होता है, ये भी हमने जाना कि कैसे भगवान भीतर से अपने भक्त की सहायता करते हैं उस भक्त को अपने पास पहुँचाने तक, अपने पास बुलाने तक भगवान कैसे स्वयं भीतर उसके हृदय में स्थित परमात्मा के रूप में उसकी सहायता करते हैं और कैसे अज्ञान के अंधकार को वो ज्ञान के दीप के द्वारा दूर करते हैं। <clears throat> बड़े सुंदर चार श्लोक थे ये। और पिछली कक्षा में हमने बारहवां से लेकर अठारहवां श्लोक तक अर्जुन की प्रतिक्रिया पर चर्चा करी और अब हम चलते हैं उन्हीं पिछली कक्षा का सारांश एक बार हम एक बार पुनः स्मरण करेंगे। तो पिछली कक्षा में हमने बारहवें से लेकर अठारहवें श्लोक तक इस अध्याय का हमने अध्ययन किया और जैसा मैं आपको बता रहा था कि ये जो श्लोक आते हैं बारह से लेकर अठारह, ये उन चार श्लोकों के बाद आते हैं जहाँ भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को चार श्लोकों में पूरी गीता का सार बताया। और ये पूरी गीता का सार ये हमें कहाँ से पता लगता है? ये पूर्ववर्ती वैष्णव आचार्य जो हुए हैं श्री संप्रदाय के, श्री रामानुज रामानुजाचार्य, उन्होंने इन चार श्लोकों को चतुश्लोकी गीता की संज्ञा दी और बाद में सभी वैष्णव आचार्यों ने उसे स्वीकार किया और इसी तरह हम लोग भी उन चार श्लोकों को, उनकी व्याख्या को पढ़ते हैं। इन चार श्लोकों में भगवत गीता का सार है और इन चार श्लोकों को सुनाने के बाद पहली बार अर्जुन जो है वो भगवत गीता में अपनी प्रतिक्रिया भगवान श्री कृष्ण के सामने प्रस्तुत करते हैं। और हमने पिछली कक्षा में इस बारे में विस्तार से चर्चा की कि अर्जुन की प्रतिक्रिया इतनी महत्वपूर्ण क्यों है। वो महत्वपूर्ण इसलिए है कि अर्जुन अपने अध्यापक या अपने गुरु भगवान श्री कृष्ण से जब गीता सुनते हैं तो वो बीच में एक बार अपनी बारे जो गीता का सार उनको समझ में आता है, जिस प्रकार से वो गीता को समझते हैं, एक बार वो भगवान श्री कृष्ण के सामने उसको दोहराते हैं। और यहाँ महत्वपूर्ण बात यह है कि जब अर्जुन भगवत गीता का सार भगवान के सामने दोहराते हैं तो वो बिल्कुल वैसे ही स्पष्टता जैसे भगवान श्री कृष्ण ने उनको समझाने का प्रयास किया, वैसे ही अर्जुन ने उसको समझा और उसे पुनः उनके सामने दोहरा दिया।
देखने वाली बात यह है कि गीता का सार जब अर्जुन भगवान के सामने दोहराते हैं तो भगवान उसके बाद ये नहीं कहते हैं कि तुमने ये चीज़ ठीक से नहीं समझी, वो चीज़ ठीक से नहीं समझी, यहाँ तुमने समझने में थोड़ी सी कमी रह गई, ऐसा कुछ नहीं कहते हैं। और संवाद जो है वो निर्बाधित रूप से आगे चलता रहता है। तो इसका अर्थ क्या हुआ? इसका अर्थ ये हुआ कि जिस प्रकार भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को गीता समझाना चाह रहे थे, अर्जुन के वक्तव्यों से, अर्जुन के कथन से भगवान श्री कृष्ण पूरी तरह सहमत हुए और बाद में गीता का जो प्रवाह है वो निर्बाध गति से आगे चलता रहा। तो गीता को समझाया कैसे गया वो हमें पता लगता है आठवें से लेके ग्यारहवें श्लोक तक, और गीता समझी कैसे गई उसका हमें पता लगता है बारहवें से लेके अठारहवें श्लोक तक। तो इसलिए अर्जुन की प्रतिक्रिया यहाँ बहुत महत्वपूर्ण है और आ, क्योंकि कई ऐसे भगवत गीता के टीकाकार हैं, भगवत गीता के भाष्यकार हैं, जो भगवत गीता के अर्थ को गलत ढंग से या अपने मनगढ़ंत ढंग से प्रस्तुत करते हैं। तो यहाँ यदि हम आठवें से लेकर अठारहवें श्लोक तक भगवान ने कैसे उसको समझाया और अर्जुन ने उसको कैसे समझा, यदि हम उसका अर्थ बहुत बारीकी से अच्छी तरह से विश्लेषण करके यदि हम समझते हैं तो हम भगवत गीता के अर्थ से भटकेंगे नहीं, हम वास्तव में सही अर्थ ही उसका लगाएँगे और जब हम सही अर्थ लगाएँगे तो हम भगवत गीता के ज्ञान का वास्तविक लाभ अपने जीवन में ले पाएँगे। तो अब हम देखते हैं कि कौन-कौन सी उपाधियों द्वारा अर्जुन भगवान श्री कृष्ण को यहाँ संबोधित करते हैं। तो उनको कहते हैं परम ब्रह्म, परम धाम, पवित्रम परमम भवान, पुरुषम शाश्वतम दिव्यम। इस प्रकार से भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को यहाँ भगवान अर्जुन जो है भगवान श्री कृष्ण को यहाँ बारहवें श्लोक में संबोधित करते हैं। पुरुषम शाश्वतम दिव्यम आदि देवम अजम विभुम। तो एक एक शब्द का हम यहाँ पर अर्थ करेंगे। परम ब्रह्म का अर्थ है भगवान परम भगवान श्री कृष्ण है, श्री कृष्ण परम भगवान है, श्री कृष्ण से बराबर और श्री कृष्ण के आगे, श्री कृष्ण से बढ़कर और कोई नहीं है, वही परम भगवान का एक प्रकार से रूप है। और परम धाम, परम धाम मतलब परम आश्रय है कि जो भी कोई आश्रय हम यहाँ देखते हैं अपने जगत में, भगवान श्री कृष्ण उसका रूप है, वही परम धाम है। परम पवित्र है, भगवान का नाम लेते हैं तो हम पवित्र हो जाते हैं, भगवान के दर्शन करते हैं तो हम पवित्र हो जाते हैं, इसलिए भगवान को यहाँ परम पवित्र कहा गया है। परम सत्य है, परम सत्य की परिभाषा मैं कई बार बता चुका हूँ, एक बार फिर दोहराता हूँ। परम सत्य का अर्थ यह है कि जो हर वस्तु का उद्गम स्रोत है, जहां से हर वस्तु उत्पन्न हुई है, आई है, उसको हम परम सत्य कहते हैं। तो भगवान जो है वो परम सत्य हैं।
पुरुष पुरुष मतलब <clears throat> भगवान एक व्यक्ति हैं। और कई जैसे यहाँ पर देखिए, कई लोग भगवत गीता की जब टीका करते हैं तो ऐसा कहते हैं कि देखिए यहाँ पर जो श्री कृष्ण बोल रहे हैं, वास्तव में श्री कृष्ण तो मात्र एक शरीर लिया हुआ है भगवान ने, लेकिन भगवान जो है वास्तव में निर्विकार, निराकार एक बहुत बड़ी ज्योति है, बहुत बड़ा एक प्रकाश है। तो वह प्रकाश जो है वो भगवान श्री कृष्ण के रूप में, उनके रूप में उतर कर बोल रहा है। तो ऐसा नहीं है, अर्जुन यहाँ पर भगवान को कैसे संबोधित कर रहे हैं? परम ब्रह्म भी बोल रहे हैं और पुरुष भी बोल रहे हैं। ऐसा नहीं कह रहे हैं कि आप कोई निराकार निर्विशेष ज्योति हैं, ऐसा नहीं कह रहे हैं। पुरुष पुरुष जब कहते हैं तो इसका मतलब व्यक्ति हो गए, वो एक एक व्यक्ति, जैसे आप और हम एक व्यक्ति हैं, हमारी अपनी अपनी आ, हमारी अपनी अपनी लाइकिंग है, डिसलाइकिंग है, कुछ चीज हमें अच्छी लगती है, ना पसंद है, इसलिए यहाँ भगवान को यहाँ अर्जुन पुरुष कह रहे हैं और फिर शाश्वत भी कह रहे हैं साथ साथ। तो परम ब्रह्म, पुरुष और शाश्वत। देखिए शाश्वत से क्या मतलब है कि पुरुष भी हैं, परम ब्रह्म भी हैं और शाश्वत भी हैं। तो मतलब ऐसा नहीं है कि वो आज पुरुष के रूप में है, पहले वास्तविक रूप से कोई निराकार ज्योति थे, ऐसा नहीं है। तो वो शाश्वत भी हैं, पुरुष भी हैं और परम ब्रह्म भी हैं। और फिर फिर कहते हैं दिव्य हैं। दिव्य का अर्थ क्या हुआ कि वे इस लोक से, इस लोक से जुड़े हुए नहीं हैं, इस लोक से वे अपनी शक्तियों के माध्यम से अवश्य जुड़े हैं, लेकिन इस लोक में जो सत्व गुण, रजोगुण, तमोगुण, ये गुण प्राप्त देखे जाते हैं, उनसे भगवान का कोई लेना देना नहीं है। भगवान जो है वो पारलौकिक हैं, मतलब ट्रांसेंडेंटल हैं, वो दिव्य हैं, वो इस लोक से संबंधित नहीं है, वो आध्यात्मिक जगत में, जगत से संबंधित है। अजन्मा, अजन्मा का मतलब भगवान का कोई जन्म नहीं होता है, है? भगवान हमेशा शाश्वत हैं। विभू, विभू का मतलब भगवान बहुत बड़े हैं, सर्वोच्च हैं। अणु एक चीज होती है, अणु, अणु का मतलब बहुत छोटा, विभू, विभू का मतलब होता है बहुत विशाल, तो इसलिए विभू। तो देखिए ये सारी की सारी जो उपाधियाँ हैं, इससे अर्जुन जब श्री कृष्ण को संबोधित करते हैं, उससे हमें श्री कृष्ण के बारे में पता लगता है कि वे परम भगवान हैं, परम पुरुष हैं और शाश्वत हैं, इस जगत के नहीं हैं और बहुत महान है, बहुत विशाल है, परम सत्य है, हर चीज उनसे आती है, परम पवित्र है और परम आश्रय है। तो इस प्रकार के उपाधियों से हमें पता लगता है कि वास्तव में जो परम सत्य है, जो वास्तव में भगवान है, वो श्री कृष्ण है। कोई निराकार निर्विकार ज्योति है, ऐसा नहीं है कि निराकार ज्योति को हम भगवान कह सकते हैं। और फिर अर्जुन अगले श्लोक में ही बताते हैं कि मैं ही ऐसा नहीं समझ रहा हूँ, ऐसा समझने वाले अनेक महापुरुष हैं जो भगवान को ऐसे ही समझते हैं। और उन्होंने चार महान पुरुषों का नाम लिया, नारद, असित, देव और व्यास, देवल और व्यास। असितो देवलो व्यास, वो स्वयं भी ऐसा ही आपको समझते हैं।
फिर वो कहते हैं कि मैं आपकी बातों को पूर्णतया स्वीकार करता हूँ। तो हम यहाँ ऐसा देखते हैं कि कई बार कई टीकाकार ऐसे होते हैं जो भगवत गीता में कुछ ही श्लोकों का अर्थ करते हैं और उन्हीं श्लोकों से कहते हैं कि यही भगवत गीता का पूरा सार है। ऐसा नहीं है। तो हमें भगवान को पूरी तरह से समझना चाहिए, भगवत गीता को पूर्ण रूप से शुरू से लेकर आखिर तक पढ़ना चाहिए, जब ही हम भगवत गीता को पूर्ण रूप से समझ पाएँगे। और अर्जुन भी यहाँ अगले श्लोक में इसी प्रतिक्रिया को व्यक्त कर रहे हैं कि भाई आपने जो कुछ भी कहा है मैं पूर्णतया उसे सत्य मानता हूँ, और ऐसा नहीं है कि मैं अपने मनगढ़ंत रूप से सुविधा अनुसार जितना मुझे ठीक लगता है उतना मैं भगवत गीता स्वीकार करता हूँ, जितनी मुझे अच्छी नहीं लगती उसे मैं अस्वीकार करता हूँ। ऐसा नहीं है। पूरी पूरी तरह जो जो सारी बातें उन्होंने कही उसे पूरी तरह स्वीकार किया। और फिर अब वे श्री कृष्ण से अपने ऐश्वर्यों का विस्तार से वर्णन करने के लिए कहते हैं कि आप मुझे अपने ऐश्वर्यों के बारे में पूरी तरह से बताएँ। और ऐसा वो क्यों कहते हैं? क्योंकि अर्जुन की मन में अभिलाषा है कि वो उनका ऐश्वर्य सुनना चाहते हैं, क्योंकि उनके ऐश्वर्य अमृत के समान लगते हैं, हैं? और अर्जुन कहते हैं कि मेरी आपके ऐश्वर्य सुन के कभी भी तृप्ति नहीं होती। तो इस प्रकार से हमने देखा कि कैसे बारहवें से लेकर अठारहवें श्लोक में अर्जुन एक शिष्य के रूप में जब अपनी प्रतिक्रिया प्रस्तुत करते हैं तो हम कैसे भगवान श्री कृष्ण के बारे में बहुत सटीक और बहुत एक विस्तृत रूप से सब समझ सकते हैं कि वास्तविक रूप से भगवान कौन है और भगवान के गुण क्या है, भगवान की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, विशेषता क्या है। बड़ा स्पष्ट यहाँ पर आठवें से लेके अठारहवें श्लोक तक यदि हम गहन अध्ययन करें तो हमें समझ में आता है। अब हम आगे आज की कक्षा आरंभ करते हैं और आज की कक्षा में उन्नीसवें से लेके बयालीसवें श्लोक तक हम देखते हैं कि कैसे भगवान श्री कृष्ण अपने ऐश्वर्यों का वर्णन करते हैं और अपने ऐश्वर्यों का वर्णन करते हुए अनेक अनेक उदाहरण देकर समझाते हैं कि कैसे यदि तुम्हें इस जगत में भगवान का ऐश्वर्य देखना हो तो कैसे तुम्हारा दृष्टिकोण क्या हो, कैसे तुम उन चीजों को जब देखो तो वो तुम्हें मेरा स्मरण कराए, है, मुझे याद दिलाए, ऐसा भगवान कहते हैं। तो यहाँ पर इस विभाग का जो शीर्षक है वह श्री कृष्ण द्वारा अपनी विभूतियों का वर्णन। और ये विभूतियों का वर्णन भगवान क्यों कर रहे हैं? क्योंकि अभी कुछ ही देर पहले अर्जुन ने भगवान श्री कृष्ण से अपनी विभूतियों का वर्णन करने का उनसे आग्रह किया और कहा है कि आपकी विभूतियाँ उनका आप पूरा मतलब विस्तार से वर्णन करें। अशेषेण, अशेषेण मतलब कुछ शेष ना रह जाए, विस्तरेण इस प्रकार से विस्तार से करें और कुछ बाकी ना बचे, इस प्रकार से आप अपनी विभूतियों का वर्णन करें। अब भगवान श्री कृष्ण बोलना आरंभ करते हैं उन्नीसवें श्लोक से और वे अपनी अनेकों अनेक विभूतियों का वर्णन करते हैं। लेकिन अर्जुन ने जैसे उनसे आग्रह किया था कि ऐसा करें, ऐसा वर्णन करें कि कुछ बाकी ना रहे, तो अब पहले भगवान श्री कृष्ण बोलते हैं, हंत ते कथयिष्यामि दिव्या ह्यात्म विभूतयाः प्राधान्यतः कुरु श्रेष्ठ नास्त्यंतो विस्तरस्य में। श्री भगवान ने कहा हाँ अब मैं तुमसे अपने मुख्य मुख्य वैभव युक्त रूपों का वर्णन करूँगा, क्योंकि हे अर्जुन, मेरे ऐश्वर्य असीम है। तो अर्जुन ने कहा था, अशेषेणा। अशेषेणा मतलब ऐसे करें कि कुछ बाकी ना रहे। तो भगवान श्री कृष्ण उसका उत्तर देते हुए कहते हैं कि देखो भाई, मैं सारी की सारी तो नहीं बता सकता हूँ, क्योंकि बहुत सारी हैं और मैं तुमसे सिर्फ़ मुख्यतः, प्राधान्यतः अंतिम पंक्ति में श्लोक में प्राधान्यतः कुरु श्रेष्ठा नास्त्यंतो विस्तरस्य में, है, मैं सिर्फ़ मुख्य मुख्य वैभवों का अपना वर्णन करूँगा, क्योंकि हे अर्जुन, मेरे ऐश्वर्य असीम है। मेरे ऐश्वर्य मतलब मेरी विभूतियाँ, मेरा जो गुणगान है वो एक प्रकार से ये कहिए कि असीम है। अब यहाँ ये बात सुनकर किसी किसी के मन में ये भावना आ सकती है कि भाई देखो भगवान कैसे अहंकारी हैं, अपने बारे में बोलते हैं तो ऐसा बोल रहे हैं कि भाई मेरे वैभव असीम है। यदि हम आप कहीं निमंत्रण पर किसी के यहाँ बुलाया जाए और वहाँ किसी सभा में हमसे कहा जाए कि भाई आप अपना परिचय दीजिए, तो आप बड़ी विनम्रता पूर्वक कोई अपना परिचय देते हैं, ऐसा नहीं बोलते हैं कि देखो भाई मेरे गुण तो बहुत असीम हैं, मैं तो बहुत महान आदमी हूँ, और इस प्रकार से कभी हम नहीं देखते हैं कि कोई अपना व्यक्ति अपना परिचय देता है। लेकिन यहाँ भगवान कह रहे हैं कि मैं अपने मुख्य मुख्य वैभवों का वर्णन करूँगा क्योंकि मेरे ऐश्वर्य असीम है। अब यहाँ ऐसा नहीं है कि भगवान किसी बड़बोले व्यक्ति के भांति बात कर रहे हैं या किसी ऐसे व्यक्ति के बारे में बात भांति बात कर रहे हैं कि जो अपने गुणगान का बखान करने में संकोच अनुभव नहीं करता है। तो देखिए, भगवान श्री कृष्ण इस समय किस परिस्थिति में देख सकते हैं हम उन्हें भगवत गीता में? भगवत गीता में हम जब उन्हें देखते हैं तो वे अर्जुन के सारथी के रूप में वहाँ उपस्थित हैं। तो भगवान श्री कृष्ण ने आ, सारथी के रूप में पहले ही एक बड़ा विनम्र पद स्वीकार किया हुआ है। विनम्र मतलब अब सारथी या जिसे हम ड्राइवर कहते हैं या जिसे हम वाहन चालक कहते हैं, कोई बहुत कोई बहुत विशेष पद नहीं होता है, है? एक एक सेवक का पद होता है, एक विनम्रता भरा एक पद होता है। और भगवान ने पद बड़ा विनम्रता का पद वहाँ पर ले रखा है। तो इस बात से तो स्पष्ट हो जाता है कि भगवान कोई अहंकारी, कोई बड़बोले या कोई अपने बखानों, अपने गुणगानों का बखान करने वाले व्यक्ति नहीं है। स्वभाव से बड़े ही विनम्र और इस प्रकार के व्यक्ति हैं। तो यहाँ भगवान सिर्फ़ अर्जुन को एक तथ्य, एक फैक्ट उसको अपना अवगत करा रहे हैं कि देखो मेरी विभूतियाँ अनेक हैं और मैं तुम्हें उनमें से कुछ मुख्य मुख्य ही बताता हूँ क्योंकि तुमने मुझसे आग्रह किया है, है? अब यहाँ जब भगवान एक लंबी लिस्ट एक प्रकार से अर्जुन के सामने यहाँ प्रस्तुत करेंगे तो हमें उन उन लिस्ट को या उस सूची को हमें कैसे समझना चाहिए, तो थोड़ा सा उस पर ध्यान देंगे। देखिए, इस अध्याय को संस्कृत में यदि इसका अनुवाद किया जाए, इस अध्याय का जो शीर्षक है, हिंदी में हमने लिखा है श्री भगवान का ऐश्वर्य, और अंग्रेजी में बोलते हैं the opulence of the absolute, और संस्कृत में यदि बोलते हैं तो उसे बोलते हैं विभूति योग। विभूति योग, विभूति का मतलब है भगवान का ऐश्वर्य, योग का मतलब है भगवान से जुड़ना। तो इस अध्याय को विभूति योग क्यों कहा गया है और भगवान की विभूतियों को हमें किस प्रकार से समझना चाहिए, उस पर थोड़ा प्रकाश डालते हैं। तो देखिए, यहाँ भगवान अपनी विभूतियों का वर्णन करते करते अनेक अनेक विलक्षण वस्तुओं को इस पूरे जगत में उनको इंगित करेंगे, उनको आइडेंटिफाई करेंगे। और जब उन विलक्षण वस्तुओं को भगवान अर्जुन के सामने उसका ध्यान दिलाते हैं, ध्यान आकर्षित करते हैं, तो वास्तव में भगवान ये कहना चाह रहे हैं कि देखो, इतने बड़े समूह में ये एक जो वस्तु है, ये मेरा यहाँ पर प्रतिनिधित्व करती है, ये वास्तव में तुम्हें मेरी याद दिलाएगी, तुम्हें मेरा स्मरण कराएगी। क्यों? क्योंकि इतने बड़े ग्रुप में, इतने बड़े समूह में ये जो एक वस्तु है, ये एक विशेष वस्तु है, इसका स्थान विशेष है, ये सर्वोपरि है। तो हमें इस विभूति योग को इस प्रकार से देखना चाहिए कि जो भी विलक्षणता हम इस जगत में अपने चारों ओर देखते हैं, वह विलक्षणता जब हम देखते हैं तो हमारा ध्यान उस वस्तु की ओर नहीं जाना चाहिए, बल्कि हमारा ध्यान इस बात पर जाना चाहिए कि इस वस्तु को या इस व्यक्ति को ये जो विलक्षण गुण जो प्राप्त हुआ है, वो वास्तव में भगवान श्री कृष्ण का तेज, भगवान श्री कृष्ण का जो असीमित तेज और असीमित ऐश्वर्य है, उसकी एक चिंगारी मात्र है, उसका एक कण मात्र है। तो जब भी हम कोई विलक्षण वस्तु इस जगत में देखते हैं तो वह हमें भगवान का स्मरण कराए, इसीलिए उसको विभूति योग कहा है। विभूति योग, कोई भी विलक्षणता हम देखें तो वो हमें उस सर्वोच्च, उस परम ब्रह्म, परम धाम, परम पवित्र भगवान श्री कृष्ण का स्मरण हमें अपने जीवन में कराए। और भगवान का जब हमें स्मरण होता है तो भगवान का स्मरण हमारे लिए पवित्र करने वाला है, हमारे लिए लाभदायक है। तो यही इस विभूति योग अध्याय का एक प्रकार से मूल, एक प्रकार से इसका आशय है, इसका तात्पर्य है। और हम अब एक लंबा सूची उसको देखेंगे, लेकिन उससे पहले बीसवें श्लोक में भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि देखिए, अहम आत्मा गुडाकेश सर्वभूताशय स्थितः अहम आदिश्च मध्यम च भूतानाम अंत एव च। हाँ? भगवान कहते हैं अपनी विभूतियों का वर्णन करने से पहले कि देखो, मैं इस जगत में जितने भी जीव हैं, उन सभी जीवों के हृदय में परमात्मा के रूप में स्थित हूँ और मैं ही इस पूरे जगत का आदि हूँ, मध्य हूँ और अंत हूँ। आदि, मध्य और अंत का अर्थ क्या हुआ? भगवान यहाँ कहना चाह रहे हैं कि इस जगत का सृष्टिकर्ता भी मैं ही हूँ, इस जगत का पालन करता भी मैं ही हूँ और इस जगत का संहार करता भी मैं ही हूँ। तो ये जगत जो है वो मुझसे अलग नहीं है। इस जगत की हर बात पर, हर वस्तु पर मेरा पूरा पूरा नियंत्रण है और इस जगत की हर वस्तु, हर जीव में तुम कहीं ना कहीं मेरे को आ, मेरी विभूति को, मेरे इस ऐश्वर्य को, उसकी झलक को किसी ना किसी तरीके से तुम देख सकते हो। तो यही बात अर्जुन को वो बीसवें श्लोक में बताते हैं। और आगे <clears throat> अब 21 से लेके 21वें श्लोक में भगवान अब अपनी विभूतियों का वर्णन आरंभ करते हैं। तो देखिए, यहाँ जब भगवान श्री कृष्ण विभूतियों का अपना वर्णन करते हैं तो उनका वर्णन करने का एक तरीका है, बड़ा एक विशेष तरीका है जो आप पूरा 21वें से लेके लगभग उनतालीसवें श्लोक तक आप देखेंगे, एक लंबी सूची, लगभग पैंसठ सत्तर नाम है जो वो लेते हैं और सूची जो है इतनी लंबी जाती है। एक श्रेणी का वर्णन करते हैं, एक श्रेणी का वर्णन करेंगे कि जैसे मैं ज्योतिर्पुंजों में है, प्रकाशमान वस्तुओं में मैं सूर्य के समान। तो पहले एक श्रेणी का वर्णन करते हैं और उस श्रेणी में एक वस्तु को एक वस्तु को इंगित करते हैं और उस वस्तु को अपना प्रतिनिधि के रूप में बताते हैं कि जब इस श्रेणी में है तुम इस वस्तु को देखो तो इस वस्तु को जब तुम देखो तो वो तुम्हें मेरा स्मरण कराए, मेरा याद दिलाए। जैसे मैंने आपको बताया कि ज्योतिर्पुंजों में एक श्रेणी हो गई और सूर्य वहां पर श्री कृष्ण का प्रतिनिधि हो गए। इस प्रकार से उदाहरण देकर मैंने समझाया है। तो अब आगे चलते हैं। देखिए, यहाँ पर श्रेणियों को मैंने एक तालिका के रूप में आपके सामने प्रस्तुत किया है, एक टेबल बनाई है और उस टेबल में यहाँ बाएं हाथ पर आप देखेंगे एक श्लोक संख्या है, दसवें अध्याय का इक्कीसवां श्लोक, बाईसवां श्लोक, ऐसे इस स्लाइड में आप अट्ठाईसवें श्लोक तक देख सकते हैं। और एक एक श्लोक में उन्होंने यहाँ जो जो श्रेणियां दिखाई हैं, बता बोली हैं, उन श्रेणियों को मैंने लिखा है और उस श्रेणियों में कृष्ण क्या है वो वहां पर उसके दाईं ओर यहाँ पर मैंने उसको इंगित किया है। तो इस कक्षा में मेरा जो मेरा जो ऑब्जेक्टिव है, मेरा जो उद्देश्य है, वो है कि हम एक एक श्रेणी के बारे में और उस श्रेणी में भगवान श्री कृष्ण किसको इंगित करते हैं, किसको आइडेंटिफाई करते हैं, वो हम बहुत ही संक्षेप में हर श्रेणी पर जाएंगे और बहुत ही संक्षेप में उस श्रेणी में भगवान श्री कृष्ण किसको इंगित करते हैं उसको थोड़ा सा संक्षेप में समझने का प्रयास करेंगे।
तो यहाँ अब भगवान बोलते हैं, आदित्यानामहं विष्णुर ज्योतिषाम रविरंशुमान मारीचिर मरुता मरुतामस्मि नक्षत्राणामहं शशि। हम्म, तो चार चीज़ें, चार श्रेणियाँ उन्होंने यहाँ गिनाई हैं। तो पहली श्रेणी कौन सी है? आदित्य। आदित्यों में वो कहते हैं आदित्य नाम हम विष्णु। आदित्यों में मैं विष्णु हूँ। अब आदित्य कौन है? देखिए दो दो नाम आपने सुने होंगे, आदित्य और दैत्य। दैत्य जो हो गए वो तो हो गए असुर, और आदित्य जो हो गए वो हो गए असुरों से विपरीत, यानी कि देवतागण। तो हमारे जो शास्त्र हैं उनमें बारह आदित्यों का वर्णन आता है, ट्वेल्व, बारह आदित्यों का वर्णन आता है। और ये आदित्य कौन है? तो कश्यप मुनि की दो पत्नियाँ थीं, उनकी वैसे तो अनेक पत्नियाँ थीं, लेकिन उनमें प्रमुख पत्नियाँ जो थीं वो दो थीं। एक का नाम था दिति और दूसरी का नाम था अदिति। तो दिति से जो पुत्र उत्पन्न हुए वो कहलाए दैत्य। उनका स्वभाव आसुरी था, सारे के सारे आसुरी स्वभाव के थे। और अदिति से जो पुत्र उत्पन्न हुए वो कहलाए आदित्य, वो हुए देवतागण। तो इन्हीं अदिति के बारह पुत्र थे और उन बारह पुत्रों में उनके एक पुत्र थे वामन देव, जो विष्णु अवतार थे, जो भगवान श्री कृष्ण का ही अवतार थे। तो वामन देव जो थे वो विष्णु हैं। तो यहाँ भगवान श्री कृष्ण कह रहे हैं कि आदित्यों में, आदित्य कितने हैं? बारह। और उन बारह आदित्यों में मैं कौन हूँ? मैं विष्णु। तो वह स्वयं को या वामन देव को एक बार अपनी तरफ़ एक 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 प्रकार से यहाँ पर चिन्हित करते हैं, एक प्रकार से इंगित करते हैं कि आदित्यों में मैं कौन हूँ? मैं हूँ विष्णु। फिर ज्योतिर्पुंजों में सूर्य, ज्योतिर्पुंजों में सूर्य मतलब हम अपने इस प्रकृति में चारों तरफ़ जो प्रकाशमान वस्तु, जो प्रकाशमान जो वस्तुएँ हैं, जो ऑब्जेक्ट्स हैं, जब उन्हें चारों तरफ़ देखते हैं तो सबसे प्रकाशमान कौन सा है? हम अपने घर में ट्यूबलाइट देखते हैं, स्ट्रीट लाइट देखते हैं, और दुनिया भर की और और भी प्रकाश करने वाली वस्तुएँ हम देखते हैं, लेकिन सबसे प्रकाशमान कौन सी वस्तु है? वो है सूर्य। तो इसलिए भगवान श्री कृष्ण यहाँ पर ज्योतिर्पुंजों में अपने आप को क्या बता रहे हैं? वो बता रहे हैं सूर्य। अब यहाँ इसका अर्थ हमें ये नहीं लेना चाहिए कि सूर्य की पूजा और भगवान श्री कृष्ण की पूजा समान है। क्यों? क्योंकि अजीब भगवत गीता में लिखा है, भगवत गीता ने कहा है कि मैं तो ज्योतिर्पुंजों में सूर्य हूँ। ऐसा नहीं लेना, ऐसे नहीं समझना है उसको। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि हमें जहाँ भी भगवान श्री कृष्ण एक श्रेणी में स्वयं को उनमें से किसी एक वस्तु के रूप में अपने आप को इंगित करते हैं, चिन्हित करते हैं, है, बताते हैं कि इस श्रेणी में मैं मैं ये हूँ, उसका मतलब ये है कि उस श्रेणी में जो खासियत है, उस वस्तु में जो खासियत है, जैसे सूर्य में अतुलनीय प्रकाश है, है, उस प्रकाश को हमें इस प्रकार से देखना है कि सूर्य के पास ये जो प्रकाश है वो भगवान श्री कृष्ण के ऐश्वर्य के एक छोटे से अंश का ही एक भाग है।
छोटे से अंश का ही एक भाग है। तो सूर्य का प्रकाश जब हम देखें तो वो हमें भगवान श्री कृष्ण का स्मरण कराए। हमें सूर्य को भगवान श्री कृष्ण से रिप्लेस नहीं करना है। कि भाई ऐसा नहीं है कि हम अपने वेदी में, अपने पूजा के स्थान पर सूर्य का चित्र लगाकर उसकी उपासना आरंभ कर दें। इसका अर्थ कतई भी ये नहीं है। फिर मरुतों में मारीची, मरुतों में मरीची हूँ। तो ऐसा बताया गया है कि पचास प्रकार की वायु होती है, पचास प्रकार की। जैसे आप देखते होंगे कि कोई एक वायु जो है वो एक दिशा में बहती है, कोई एक वायु दूसरी दिशा में बहती है। इस प्रकार से हमारे शास्त्रों में पचास प्रकार की वायु बताई गई है और हर वायु का एक अधिष्ठाता देव है। उसमें जो सबसे प्रमुख जो देवता हैं उनका नाम है मरीचि, है। इसीलिए जो चूँकि वे प्रमुख देवता हैं वायु के मरीचि, इसलिए भगवान श्री कृष्ण यहाँ मरुतों में अपने आप को मरीचि के रूप में इंगित करते हैं, है? और सबसे प्रबल हैं, सबसे शक्तिशाली हैं ये वायु के जितने भी देव देवताएँ हैं उनमें मरीचि सबसे शक्तिशाली हैं, इसलिए भगवान श्री कृष्ण अपने आप को यहाँ मरीचि के रूप में बताते हैं। नक्षत्रों में चंद्रमा, नक्षत्र हम बोलते हैं किसको है, अंग्रेजी में जिसको बोलते हैं कॉन्स्टिलेशन। कॉन्स्टिलेशन मतलब तारों का एक समूह होता है, उसको हम नक्षत्र बोलते हैं संस्कृत में। तो जब हम रात्रि में जब हम आकाश की ओर देखते हैं, रात्रि में जब हम आकाश की ओर देखते हैं तो इतने सारे के सारे तारे होते हैं और साथ में एक चंद्रमा भी होता है। तो हम जब आकाश की ओर देखते हैं तो इतने सारे तारों में रात्रि के आकाश में जो सबसे सुंदर, जो सबसे मन को भाने वाला जो जो एक वस्तु है वो क्या है? चंद्रमा। जो नक्षत्र है वो है चंद्रमा। तो भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि नक्षत्रों में मैं क्या हूँ? नक्षत्रों में मैं चंद्रमा हूँ, क्योंकि रात्रि के आकाश में सबसे चमकदार वस्तु क्या है? वह चंद्रमा। तो इसलिए भगवान श्री कृष्ण का वो प्रतिनिधित्व करता है। तो जब हम रात्रि में चंद्रमा को देखें तो हमें ध्यान हो कि ये भगवान श्री कृष्ण का ही एक मात्र एक तेज है, उसके तेज का एक अंश है इस चंद्रमा का प्रकाश। तो इस प्रकार से हमें अलग-अलग यहाँ पर श्रेणियाँ भगवान श्री कृष्ण ने बताई हैं और मैं संक्षेप में हर श्रेणी का आपको यहाँ वर्णन करूँगा और देखेंगे कि आपकी इन श्रेणियों का वर्णन जैसे जैसे मैं आप करूँगा, जैसे जैसे मैं आपको अलग-अलग श्रेणियों के बारे में थोड़ा-थोड़ा संक्षेप में बताऊँगा, तो आपका वैदिक साहित्य से संबंधित जो, जो ज्ञान है वो भी थोड़ा बढ़ेगा, वो भी थोड़ा बढ़ेगा। चलिए अब हम बाईसवें श्लोक पर आते हैं। बाईसवें श्लोक में भगवान बोलते हैं, वेदानां साम वेदोस्मि देवानामस्मि वासवाः इंद्रियाणां मनश्चास्मि भूतानामस्मि चेतना। फिर से उन्होंने यहाँ चार श्रेणियाँ गिनाई हैं। तो चारों श्रेणियों में पहली अब कौन सी बोलते हैं यहाँ इस श्लोक में, बाईसवें में? वेदों में साम वेद हूँ।
वेदों में सामवेद अपने आप को बताते हैं। देखिए, चार वेद हैं, आप सभी जानते हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद और सामवेद। तो सामवेद को ही उन्होंने यहाँ पर क्यों अलग से अपने आप को बताया? उसने, उन्होंने इस, इसलिए बताया क्योंकि सामवेद में आ, मधुर मधुर श्लोक हैं जिनसे आप भगवान का, देवी देवताओं का गुणगान कर सकते हैं। बहुत ही मधुर तरीके से उन श्लोकों, उन उन श्लोकों को, उन गीतों को, उन प्रार्थनाओं को गाया जाता है। इसलिए यहाँ भगवान श्री कृष्ण अपने आप को सामवेद बता रहे हैं। वेदों में मैं सामवेद हूँ, क्योंकि सामवेद में गीतों का जो उच्चारण है बहुत ही मधुर है, इसलिए अपने आप को सामवेद बताते हैं। उसके बाद कहते हैं देवताओं में मैं इंद्र हूँ, क्योंकि इंद्र कौन है? इंद्र स्वर्ग के राजा हैं, और सबसे शक्तिशाली देवता यदि कोई है तो वो है इंद्र, और देव स्वर्ग के राजा हैं। इसलिए भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि यदि तुम किसी देवी देवता का वर्णन सुनो तो उन देवताओं में सबसे उन देवताओं का मेरा प्रतिनिधित्व कौन करता है? वो है इंद्र। जब तुम इंद्र का स्मरण करो तो वह तुम्हें मेरा स्मरण कराए। उसके बाद बोलते हैं इंद्रियाणाम मनश्चास्मि, इंद्रियाणाम मनश चा अस्मि, इंद्रियों में मैं मन हूँ। इंद्रियाँ मतलब अंग्रेजी में बोलते हैं सेंसेस। सेंसेस मतलब कौन कौन सी हैं? हमारी पाँच इंद्रियाँ हैं, हैं आँख, नाक, जिह्वा, कान और आपका त्वचा। पाँच इंद्रियाँ हैं जिससे हम इस इस जगत का ज्ञान हासिल करते हैं, इस जगत का ज्ञान प्राप्त करते हैं। हमारे चारों तरफ़ क्या चल रहा है इंद्रियों के माध्यम से हमें पता लगता है। लेकिन ये सारी की सारी जो पाँचों की पाँचों इंद्रियाँ हैं वो वो अपना जो भी ज्ञान प्राप्त करती हैं बाहरी जगत से, उस ज्ञान को प्राप्त करके वो कहाँ ले जाती हैं? वो मन की ओर ले जाती हैं, पाँचों की पाँचों इंद्रियाँ। तो एक प्रकार से मन को ये मन को छठी इंद्रिय भी कहा गया है, मन षष्ठानी इंद्रिया। आप पंद्रहवें श्लोक में, पंद्रहवें अध्याय में देखेंगे कि भगवान वहाँ श्लोक में बोलते हैं कि मन जो है वो छठी इंद्रिय है, और वास्तव में मन जो है बहुत प्रबल है, और ये पाँचों की पाँचों इंद्रियाँ जो हैं वो मन के चारों ओर ही संगठित होती हैं, और मन अत्यंत बलवान होता है। मन की जो आ, मन मन जो है वो वास्तव में यदि हमारा कंट्रोल में है तो हमारा सबसे बड़ा मित्र है, और यदि मन हमारे कंट्रोल के बाहर है तो वो हमारा सबसे बड़ा शत्रु है। तो मन बहुत बलवान है, और चूँकि इन छयों की छयों इंद्रियों में मन सबसे अधिक बलवान है, इसलिए भगवान इन छयों इंद्रियों में अपने आप को मन के रूप में यहाँ पर आ, वो कहते हैं कि ये मेरा प्रतिनिधित्व करता है, ये मेरी वास्तव में एक विभूति है। तो अपने आप को बताते हैं इंद्रियाणाम मनश्चास्मि।
अगली श्रेणी पर आते हैं। अगली श्रेणी कौन सी है? जीवों में मैं चेतना हूँ। जीवों में अपने आप को वो चेतना बताते हैं। देखिए, जीवों को जीवित कौन क्या बनाता है? जीवों को जीवित उसकी चेतना बनाती है कि यदि जीव के भीतर उसकी चेतना ही ना हो तो जिस चेतना के माध्यम से वो बाहरी जगत का पूरा ज्ञान अर्जित करता है, बाहरी जगत से अपने आप को उसका इंटरेक्शन होता है, तो भगवान कहते हैं कि जीवों को जो जीवित बनाती है चेतना, वास्तव में वही चेतना मैं हूँ। और बिना चेतना के कोई भी जीव जो है वो मृत व्यक्ति है, मृतक के समान है। तो आप देखेंगे कि यहाँ कैसे भगवान हर एक श्रेणी में अपने आप को एक ऐसी वस्तु से, एक ऐसी बात से अपने आप को आइडेंटिफाई करते हैं जो वास्तव में बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत स्पेशल है, बहुत विशेष है। चलिए अब अगला श्लोक देखते हैं, तेईसवां श्लोक। तेईसवें श्लोक में भगवान कहते हैं, रुद्राणाम शंकरश्चास्मि वित्तेशो यक्ष रक्षसाम वसूनाम पावकश्चास्मि मेरुः शिखरीणामहम्। रुद्राणाम शंकरश्चास्मि, रुद्रा में, रुद्रों में मैं कौन हूँ? रुद्रों में मैं शंकर हूँ। अब ये रुद्र कौन है? ये रुद्र जो है वो ग्यारह, इनकी संख्या है ग्यारह। ग्यारह प्रकार के रुद्र हैं और उनमें एक रुद्र शिव शंकर, शंकर जी भी हैं। और भगवान कहते हैं कि ग्यारह रुद्रों में मैं शंकर हूँ। अब ये रुद्र कहाँ से आते हैं? देखिए, श्रीमद् भागवतम में कथा आती है कि जब भगवान अपने विस्तारों के रूप में सृष्टि का विस्तार करते हैं, सृष्टि की रचना करते हैं, तो सबसे पहले जीव कौन उत्पन्न होते हैं? सबसे पहले उत्पन्न होते हैं ब्रह्मा जी। और इन ब्रह्मा जी के जो पहले पुत्रों में से कौन है? उनमें से हैं चतुष्कुमार, चार कुमार उनके उत्पन्न होते हैं। ब्रह्मा जी उनको आदेश देते हैं कि आप जाएँ और इस सृष्टि में सृजन का कार्य करें। सृजन सृजन मतलब उत्पत्ति का कार्य करें, उसकी जनसंख्या आप बढ़ाएँ। तो ये चतुष्कुमार जो हैं वो उत्पत्ति के लिए जब वो ब्रह्मा जी उनको कहते हैं तो वो मना कर देते हैं, बोले ये कार्य जो है वो हमारी रुचि का नहीं है, है हम तो सिर्फ आत्म साक्षात्कार में, हम तो सिर्फ आध्यात्मिक गतिविधियों में अपने आप को लगाना चाहते हैं। तो ब्रह्मा जी ने जब उन चतुष्कुमारों को उत्पन्न किया, जब ब्रह्मा जी ने उन चतुष्कुमारों को उत्पन्न किया तो और उनसे उत्पत्ति करने के लिए कहा और उन्होंने जब मना कर दिया तो ब्रह्मा जी को बड़ा क्रोध हुआ। और क्रोध होने के बाद ऐसा हुआ कि उनकी भ्रकुटियों से, हैं, उनके उनके शरीर से रुद्र उत्पन्न हुए, ग्यारह रुद्र उत्पन्न हुए। रुद्र मतलब जो बड़े क्रोध में रहते हों, और जब उन रुद्रों से उन्होंने सृष्टि का विस्तार करने के लिए कहा, उत्पत्ति करने के लिए कहा, तो उन्होंने जिस प्रकार की संतति की, जिस प्रकार की संतानें उत्पन्न करी, वो बड़ी ही ध्वंसकारी थी, विध्वंसकारी थी। तो ब्रह्मा जी ने फिर उन्हें मना किया कि भाई देखो, अब तुम रहने दो, मैं कहीं और आ, बोलता हूँ सृष्टि का उत्पाद उत्पत्ति करने के लिए, आप मत करें। पर कहने का भाव ये है कि यहाँ भगवान कह रहे हैं कि रुद्रों में मैं शंकर हूँ। है तो ये ग्यारह रुद्रों में अपने आप को वो शंकर जी के रूप में यहाँ पर आइडेंटिफाई करते हैं। <clears throat> तो ये देखिए कि ग्यारह रुद्रों में शंकर या शिव प्रमुख हैं और वे भगवान के गुण अवतार हैं। गुण अवतार तो इस जगत में जो भी गुण, तमोगुण है, उसका भार भगवान शंकर शंकर जी या शिव जी वो अपने ऊपर लेते हैं। तो इसलिए यहाँ भगवान उनको कहते हैं कि मैं रुद्रों में शंकर हूँ। अब यहाँ एक बार फिर ऐसा नहीं है कि यहाँ भगवान ने अपने आप को शंकर जी के रूप में आइडेंटिफाई करा तो हम कहें कि शंकर जी की पूजा और श्री कृष्ण की पूजा जो है समान है, ऐसा नहीं है। क्योंकि हम पहले भी कह चुके हैं कि भगवान कह रहे हैं कि मैं ज्योतिर्पुंजों में सूर्य हूँ, है, मैं आदित्यों में विष्णु हूँ, मैं मरीचि में मारुतों में मरीचि हूँ, इत्यादि इत्यादि इस प्रकार से श्रेणी बता रहे हैं। तो ऐसे ही इस श्रेणी में भी वो ये बता रहे हैं कि शंकर जी रुद्रों में विशेष हैं और जब शंकर जी का स्मरण हो तो उससे आपको मेरा स्मरण होना चाहिए, ये जानना चाहिए कि शंकर जी के पास जो विभूति है, जो ऐश्वर्य है, वो मेरी ऐश्वर्य का एक अंश के समान है। <clears throat> उसके बाद यक्षों और राक्षसों में कुबेर है, राक्षस और यक्ष, ये दोनों जो प्रजातियाँ हैं, ये जो दोनों जो स्पीसीज हैं, ये राक्षस जो है वास्तव में ये कोई बहुत अच्छी स्पीसी नहीं है और इसी प्रकार से यक्ष भी होते हैं। यक्ष जो हैं वो राक्षसों से थोड़ा सा बेहतर होते हैं, लेकिन उन सब में यक्षों और राक्षसों में जो सब सबसे अच्छे हैं, सबसे सत्वगुणी हैं, वो है कुबेर। और कुबेर कौन है? कुबेर देवताओं के कोषाध्यक्ष हैं। वित्तेशो यक्ष रक्षसाम, वित्तेशो मतलब यक्षों और राक्षसों में मैं कुबेर हूँ। फिर अगली श्रेणी बताते हैं, वसुओं में मैं अग्नि हूँ। अब ये वसु कौन है? आठ प्रकार के वसु हमारे शास्त्रों में बताए गए हैं। तो आठ प्रकार के वसुओं में जैसे ये पाँच प्रकार के पंच महाभूत हैं, ये भी आ, इनके भी एक एक वसु हैं, इनके भी एक एक अधिष्ठाता देव हैं जिनको वसु कहा जाता है। जैसे जल, अग्नि, पृथ्वी, वायु, आकाश, इस प्रकार से पाँच वसु यो हैं और तीन वसु और भी हैं। तो इन आठ वसुओं में से भगवान कहते हैं कि मैं कौन हूँ? मैं हूँ अग्नि। अग्नि मेरा यहाँ प्रतिनिधित्व करती है क्योंकि अग्नि जो है बहुत प्रबल है, बहुत शक्तिशाली है।
फिर अगली श्रेणी है पर्वतों में। पर्वतों में मैं मेरु पर्वत हूँ। तो जब आप वैदिक साहित्य पढ़ेंगे उसमें मेरु पर्वत का कई बार आपको वर्णन मिलेगा। तो ये मेरु पर्वत कोई साधारण पर्वत नहीं है। इसका जब आप वर्णन पढ़ते हैं तो वहाँ आप देखते हैं कि मेरु पर्वत को बारे में लिखा है कि वहाँ पर बहुत सारा सोना है, बहुत सारा वहाँ पर रत्न है, जवाहरात हैं, यानी कि प्राकृतिक संपदा से वो जो पर्वत है वो भरपूर है। तो इसलिए भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि पर्वतों में यदि मेरा प्रतिनिधित्व कोई करता है तो वह है मेरु पर्वत। तो यहाँ अब भगवान ने पर्वतों में अपने आप को मेरु पर्वत बताया है। मेरुः शिखरी नाम अहम। अब हम चलते हैं चौबीसवें श्लोक पे। चौबीसवें श्लोक में भगवान ने एक बार फिर यहाँ पर तीन श्रेणियों को यहाँ पर अपना बताया है और बोलते हैं, पुरोधसाम च मुख्यम मा विद्धि पार्थ बृहस्पतिम सेनानी नामहम स्कंदः सरसास सरसामस्मि सागराः। तो पहली श्रेणी पुरोधसाम च मुख्यम मा विद्धि पार्थ बृहस्पतिम। पुरोध पुरोध मतलब पुरोहित, जो प्रीस्ट होता है। जैसे आप मंदिर में जाते हैं तो अगर आपको कोई पूजा अर्चना करनी हो तो किसके माध्यम से करते हैं? वहाँ पर एक पुरोहित होता है, उसके माध्यम से वो आपका प्रतिनिधि बनकर भगवान को आपके बिहाफ पर पूजा अर्पण करता है। तो यहाँ भगवान पुरोहितों में किसको आइडेंटिफाई कर रहे हैं? वो कह रहे हैं बृहस्पति। अब ये बृहस्पति कौन है? बृहस्पति जो है वो देवी देवताओं के, यानी कि इंद्र में, यानी कि स्वर्ग में राजा इंद्र के पुरोहित हैं। और ये इनको आइडेंटिफाई करते हैं क्योंकि पुरोहितों में इनसे बढ़कर पुरोहित और कोई नहीं है। तो वो कहते हैं कि पुरोहितों में मुझे बृहस्पति जानो। सेनानी नाम हम स्कंद। स्कंद स्कंद कौन है? ये भगवान शंकर और माता पार्वती के पुत्र हैं, जिनको हम कार्तिकेय के नाम से भी जानते हैं। कार्तिकेय, स्कंद, इनके नाम पे एक पुराण भी है जिसका नाम है स्कंद पुराण। तो ये जो कार्तिकेय हैं ये अत्यंत शक्तिशाली हैं, बहुत वीर हैं और सेना नायकों में इनसे शक्तिशाली और कोई नहीं। तो यहाँ भगवान सेनानियों में या सेनापतियों में अपने को कार्तिकेय के रूप में कहते हैं कि ये मेरा प्रतिनिधित्व करता है, ये एक विशेष है। फिर सरसामस्मि सागरः। सरसाम, सरसाम मतलब जलाशय, जलाशय मतलब पानी का स्रोत, वाटर बॉडी। तो जलाशयों में भगवान कहते हैं कि मैं सागर हूं। सागर तो हम देखते हैं कि बहुत विशाल होता है, नदी भी देखते हैं और हम झीलें भी देखते हैं, झरने भी देखते हैं, तो वाटर बॉडीज कई तरह की हैं। तो जलाशयों में सबसे विशाल कौन सा है? वो है सागर। तो भगवान कहते हैं जलाशयों में वास्तव में मैं समुद्र हूं।
उसके बाद देखिए हम 25वें श्लोक पे चलते हैं। 25वें श्लोक में बोल रहे हैं, महर्षीणाम भृगुरहम गिरामस्मेक अक्षरम यज्ञानाम जप यज्ञोस्मि स्थावरणाम हिमालयाः। महर्षियों में अपने आप को वो भृगु बताते हैं। भृगु कौन है? ये भृगु ब्रह्मा जी के ही उत्पन्न एक पुत्र हैं। जब ब्रह्मा जी ने सृष्टि का रचना करी तो अनेक अनेक संततियाँ उन्होंने करी और उनमें भृगु जो है उन्हीं के पुत्र हैं और ये बड़े ही शक्तिशाली मुनि हैं, बहुत शक्तिशाली हैं। इसलिए महर्षियों में अपने आप को भगवान भृगु मुनि के रूप में कहते हैं कि भृगु मुनि मेरा प्रतिनिधित्व करते हैं इस श्रेणी में, और भृगु मुनि का स्मरण हो तो तुम्हें मेरा स्मरण हो। फिर <clears throat> वाणी में मैं ओम हूँ, गिरामस्म्येक अमक्षरम। हम्म, वाणी में गिराम, गिराम बोलते हैं वाणी को, गिराम अस्मि एकम अक्षरम, वाणी में मैं ओम हूँ। तो ओम का बारे में हमने सातवें अध्याय में भी पढ़ा था। ये ओम जो है वो जो भगवान, जो ध्वनियाँ हैं, जो दिव्य ध्वनियाँ हैं, ओम जो है वो भगवान का ही प्रतिनिधित्व करती है, ओमकार। तो जैसे हम बोलते हैं श्री कृष्ण, तो श्री कृष्ण तो जब हम बोलते हैं तो ये भगवान का एक व्यक्तिगत नाम है। जैसे मेरा नाम केशव गोपाल है, तो आप मेरे को कह सकते हैं कि ये तो एक व्यक्ति है और ये इसका नाम है केशव गोपाल। तो जब आप कहते हैं कि ये एक व्यक्ति है तो व्यक्ति से ये पता नहीं लगता है कि उसका दाम क्या है। जैसे हम भगवान के लिए कई बार बोलते हैं परमात्मा, दूसरा बोलते हैं श्री कृष्ण, तो परमात्मा जो है वो बहुत ही एक जनरल, जनरल सा नाम है, या बोल देते हैं परमेश्वर, परमात्मा, है, इस प्रकार से जब हम बोल देते हैं तो वो एक बड़ा जनरल सा नाम है। इसी प्रकार से जब हम बोलते हैं ओम, तो वो भी भगवान श्री कृष्ण को ही एक प्रकार से आ, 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 बोला जाने वाला नाम है, लेकिन वो एक आ, इस प्रकार का नाम है जिसमें व्यक्तिगत भाव नहीं उत्पन्न होता है। तो ध्वनियों में या वाणियों में भगवान कहते हैं मैं दिव्य ओमकार हूँ। और फिर कहते हैं यज्ञों में जप यज्ञ हूँ, यज्ञों में जप यज्ञ। अब देखिए ये बड़ा महत्वपूर्ण है यहाँ पर। आ, समस्त यज्ञों में पवित्र नाम का कीर्तन अर्थात जप, भगवान स्वयं को अपने आप को उससे यहाँ पर कहते हैं कि ये मेरा प्रतिनिधित्व करता है। इसका अर्थ क्या हुआ कि हमने देखा होगा कि आमतौर पर समाज में हमने कई प्रकार के यज्ञ होते देखे हैं और अध्याय चार में भी कई प्रकार के यज्ञों का विवरण भगवान श्री कृष्ण देते हैं, लेकिन इन सभी यज्ञों में किस यज्ञ को भगवान यहाँ सर्वश्रेष्ठ बता रहे हैं? जप को यहाँ भगवान श्री कृष्ण सर्वश्रेष्ठ बता रहे हैं। और ये जप क्या है? ये है भगवान के दिव्य नामों का कीर्तन, भगवान के नामों का जप।
हम अपनी कक्षा का जो आरंभ करते हैं, देखिए वो किससे आरंभ करते हैं? हम हरे कृष्ण महामंत्र के उच्चारण से हम अपनी कक्षा का आरंभ करते हैं। तो भगवान श्री कृष्ण का ये जो कीर्तन है, ये जो हरे कृष्ण महामंत्र है, ये जप ही है, ये भगवान के नामों का उच्चारण करना है। और भगवान यहाँ स्वयं कह रहे हैं, जप क्या कह रहे हैं? यज्ञानाम जप यज्ञो अस्मि, यज्ञों में मैं क्या हूँ? मैं जप हूँ। प्रभुपाद जी भी लिखते हैं कि समस्त यज्ञों में हरे कृष्ण महामंत्र का जप श्री कृष्ण का सर्वाधिक शुद्ध रूप है। और यदि आप कली संतरण उपनिषद पढ़ें तो कली संतरण उपनिषद में भगवान ब्रह्मा जो है वो नारद जी से बोल रहे हैं कि कली कलमश नाशनम कि इस कलयुग में जितने भी पाप हैं, जितने भी उल्टे सीधे कार्य हैं, यदि उनका नाश करना है, है तो इस इस कलयुग में यदि कोई मंत्र है, यदि कोई नाम है, तो वो है हरे कृष्ण महामंत्र। और ये जो हरे कृष्ण महामंत्र का उल्लेख कहाँ पर आता है, ये वहीं उसी कली संतरण उपनिषद में आता है। उसके बाद भगवान अगली श्रेणी क्या बोलते हैं? अचलों में मैं हिमालय हूँ। अचल, तो देखिए पहले एक विवरण आया था पर्वतों में मैं मेरु पर्वत, और यहाँ बोल रहे हैं अचलों में मैं हिमालय हूँ। स्थावरणाम हिमालय। अचल, अचल मतलब जो हिलता नहीं है। मेरु पर्वत को लेके कई बार ये देखने को मिलता है कि पर्वत जो है वो आगे पीछे होता रहता है, लेकिन अगर कोई अचल है, है कोई अपने स्थान से हिलता नहीं है, डिगता नहीं है, तो यहाँ उसके लिए भगवान बोलते हैं कि मैं हिमालय हूँ। तो प्रभुपाद जी लिखते हैं पिछले श्लोक में मेरु का उल्लेख हुआ है, परंतु मेरु तो कभी-कभी सचल होता है, लेकिन हिमालय कभी सचल नहीं होता है। अतः हिमालु हिमालय मेरु से बढ़कर है। तो पर्वतों में या अचलों में भगवान स्वयं को हिमालय पर्वत के रूप में यहाँ पर अपने आप को बोलते हैं। अगला श्लोक छब्बीसवां, छब्बीसवें श्लोक में बोलते हैं अश्वत्थः सर्ववृक्षाणां देवर्षीणां च नारदाः गंधर्वाणां चित्ररथः सिद्धानां कपिलो मुनि। हम्म, तो वृक्षों में, वृक्षों में अपने आप को बोल रहे हैं मैं अश्वत्थ हूँ। अश्वत्थ किसे बोलते हैं? पीपल के पेड़ को बोलते हैं। तो पीपल का पेड़ आप भी देखते हैं वैदिक संस्कृति में पीपल के पेड़ की बड़ी मान्यता है, पीपल के पेड़ को बड़ा शुभ मानते हैं, उसकी पूजा अर्चना भी करते हैं। बड़ा विशाल होता है, बड़ी छाया देता है, बड़ा ऊंचा होता है। इस वृक्ष की आयु भी बड़ी लंबी होती है। तो इस प्रकार से एक विशेष वृक्ष है। तो भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि वृक्षों में मैं पीपल हूँ।
देवर्षि नाम च नारदा, देवर्षियों में मैं नारद हूँ। देवर्षि नारद कौन है? भगवान श्री कृष्ण के सर्वश्रेष्ठ भक्त हैं। भगवान के ऊपर, भगवान की नारद जी के ऊपर बड़ी विशेष कृपा है। वे कहीं भी आ जा सकते हैं, भौतिक जगत में भी आ सकते हैं, आध्यात्मिक जगत में भी कहीं भी विचरण कर सकते हैं। उनको एक इस प्रकार का सुविधा भगवान की ओर से मिला हुआ है। तो देवर्षि नाम च नारदा, और चूँकि वे सबसे बड़े भक्त के रूप में विख्यात हैं, इसलिए देवर्षियों में भगवान श्री कृष्ण नारद को अपना प्रतिनिधि बताते हैं। फिर गंधर्वों में चित्ररथ, ये चित्ररथ जो हैं ये गंधर्व हैं। गंधर्व भी एक प्रकार के देवता होते हैं, बड़े शक्तिशाली गंधर्व हैं ये। और इन चित्ररथ का अर्जुन के साथ बड़ा भयानक युद्ध हुआ था, जिसमें अर्जुन ने इन्हें परास्त किया था। लेकिन गंधर्वों में भगवान श्री कृष्ण बताते हैं कि ये जो शक्तिशाली गंधर्व चित्ररथ है, वास्तव में ये मेरा प्रतिनिधि है। सिद्धाणाम कपिल मुनि, सिद्धों में सिद्धों में मैं कपिल मुनि हूँ। इन कपिल मुनि कौन है? कपिल मुनि भगवान श्री कृष्ण के ही अवतार हैं। श्रीमद् भागवत के तीसरे स्कंद में कपिल मुनि की शिक्षाएँ, उनका वर्णन काफ़ी विस्तार से आया है। ये कपिल मुनि कर्दम मुनि और देवहूति, माता देवहूति के पुत्र हैं। और चूँकि भगवान श्री कृष्ण के ही अवतार हैं, इन्होंने सांख्य दर्शन प्रस्तुत किया है। और जब हम श्रीमद् भागवत का कभी अध्ययन करने का हमें अवसर प्राप्त हुआ तो हम बताएँगे कि आपको कपिल मुनि की शिक्षाएँ क्या क्या है। उन्होंने बड़ी विस्तार से अपनी माता देवहूति को प्रवचन किया और उनमें अनेक अनेक उनको शिक्षाएँ दी। तो सिद्धों में, सिद्ध जो हैं, अब ये सिद्ध क्या होते हैं? सिद्धियाँ कई प्रकार की होती हैं। जैसे तपस्या करने वाले ये जो योगी होते हैं, इन्हें सिद्धियाँ प्राप्त हो जाती हैं। तो सिद्धियाँ किस तरह की हो, प्राप्त होती हैं कि कोई योगी जो है बहुत छोटे से छोटा बन जाता है, कोई योगी जो है बहुत विशाल बन जाता है, कोई योगी जो है वो कहीं भी आने जाने की उसको सिद्धि मिल जाती है। तो इस प्रकार से जो सिद्धियाँ प्राप्त जो जो योगी हैं, उनमें ये कह रहे हैं कि जो सिद्धाणाम कपिल मुनि, तो भगवान के ये अवतार हैं, इनके पास अनेक सिद्धियाँ थी और अपने आप को भगवान कहते हैं कि सिद्धों में वास्तव में मेरा प्रतिनिधित्व कौन करता है? कपिल मुनि करते हैं। <clears throat> सत्ताईसवें श्लोक पे चलते हैं अब। उच्चैश्रवा उच्चैश्रव सम अश्वानां विद्धि माम विद्धि मामर्तो भवम एरावतम गजेन्द्राणाम नराणाम चा नराधिपम। अब वो कहते हैं उच्चैश्रव सम श्रवानाम, सभी घोड़ों में, सभी अश्वों में मैं कौन हूँ? मैं हूँ उच्चैश्रवा घोड़ा, उच्चैश्रवा अश्व हूँ। और ये उच्चैश्रवा कौन है?
ये उच्च श्रवा जब समुद्र मंथन हुआ, आज से कई कई वर्षों पहले जब ये समुद्र मंथन हुआ जो देवताओं और दानवों यानी कि असुरों के बीच में जो हुआ था, जिसमें अमृत निकला था, तो उसी समुद्र मंथन में कई अनेक वस्तुएँ जो थी वो बाहर आई थी और उनमें ये उच्चैःश्रवा घोड़ा भी था। तो उच्चैःश्रवा जो ये अश्व है, ये बहुत ही एक विशेष अश्व है, बहुत ही सुंदर है, बहुत ही शक्तिशाली है और चूँकि अश्वों में सबसे सुंदर है इसलिए भगवान कहते हैं कि ये उच्चैःश्रवा जो अश्व है ये मेरा प्रतिनिधि है। फिर ऐरावतम गजेंद्राणाम, हाथियों में गजेंद्रों, गजेंद्रों में गजेंद्र मतलब जो बहुत विशेष प्रकार के जो हाथी होते हैं, जो बहुत ही मुख्य हाथी हैं, वैदिक साहित्य में जितने भी मुख्य हाथी हैं उन मुख्य हाथियों में भगवान श्री कृष्ण कहते हैं मैं ऐरावत हूँ। अब ये ऐरावत जी का इतिहास क्या है? ये ऐरावत का इतिहास भी यही है कि ये भी समुद्र मंथन में उत्पन्न हुए थे और समुद्र मंथन में उत्पन्न होने के बाद ये उच्चैःश्रवा जो अश्व था वो भी और ये ऐरावत हाथी था ये भी, ये दोनों के दोनों जो थे वो इंद्र ने ले लिए थे। तो इसलिए यहाँ पर चूँकि ये बड़े ही विशेष हाथी हैं और ऐरावत, जब भी इंद्र युद्ध करने जाते हैं तो ऐरावत हाथी भी जो है युद्ध में शत्रु को एक प्रकार से भयभीत करता है। तो बहुत ही विशेष हाथी है और इसलिए भगवान यहाँ इसको कहते हैं कि ये मेरा प्रतिनिधि है। जब भी तुम ऐरावत हाथी देखो, उच्चैःश्रवा घोड़ा देखो, तो जो इनमें विशेषता है, जो इनमें विलक्षणता है, वास्तव में वो विलक्षणता मेरा प्रतिनिधित्व करती है। तो गजराजों में मैं ऐरावत हूँ। उसके बाद <clears throat> मनुष्यों में राजा, नराणाम च नराधिपम, नराणाम च नराधिपम। अब मनुष्यों में राजा, ये तो समझना बड़ा कठिन नहीं होगा कि कोई भी एक समाज हम देखते हैं, मनुष्यों का समाज, उसमें उस समाज का प्रतिनिधित्व कौन करता है? उस समाज का प्रतिनिधित्व राजा करता है। जैसे वर्तमान समय में प्रधानमंत्री है, तो जब भी आप किसी समाज में किसी राजा का वर्णन सुने, किसी राजा की पावर देखें, राजा की शक्ति देखें, राजा का वैभव, ऐश्वर्य, तो वो आपको स्मरण कराना चाहिए कि वास्तव में ये श्री कृष्ण का ही प्रतिनिधित्व करता है। और यहाँ प्रभुपाद जी ने तात्पर्य में लिखा भी है कि वैदिक साहित्य में राजा को ईश्वर का प्रतिनिधि माना गया है। तो यहाँ देखिए, यहाँ हमें ऐसे समझना चाहिए कि कई बार हम देखते हैं कि कई राजा जो ऐसे होते हैं जो भ्रष्ट होते हैं। तो हम यहाँ ये नहीं कह रहे हैं कि वो जो राजा है वो भगवान श्री कृष्ण का प्रतिनिधि है, लेकिन उस राजा के पास जो वैभव है, जो शक्ति है, वो भगवान के ऐश्वर्य का एक प्रकार से छोटा सा अंश है। तो जब आप उस वैभव को देखो, उस शक्ति को देखो, तो वास्तव में वो मुझे, वो आपको श्री कृष्ण का ही स्मरण कराना चाहिए। तो ये जो वैभव है, ये जो शक्तियाँ हैं, ये आती श्री कृष्ण से हैं, लेकिन इन शक्तियों का ये आवश्यक नहीं है कि ये शक्तियाँ हमें श्री कृष्ण तक ले जाएँ। यदि हम चाहें तो ये शक्तियाँ हमें श्री कृष्ण तक भी ले जा सकती हैं, और यदि हम ना चाहें तो ये शक्तियाँ हमें श्री कृष्ण से विपरीत भी ले जा सकती हैं। तो जैसे बहुत धार्मिक राजा भी हुए हैं जो प्रजा का बड़ा ध्यान रखते हैं, प्रजा को भगवत चेतना में प्रोत्साहित करने के लिए बड़ा प्रयास करते हैं, जैसे युधिष्ठिर थे, परीक्षित थे, हैं, इस प्रकार से राजा श्री रामचंद्र थे। तो इस प्रकार से जो राजा हैं ये वास्तव में इनके पास भी ऐश्वर्य है, इनके पास भी शक्ति है, किंतु इन्होंने अपनी ऐश्वर्य और शक्ति का प्रयोग इस प्रकार किया कि प्रजा जो है वो भगवत भक्त बने। लेकिन जो दूसरे प्रकार के राजा हैं उनकी शक्तियाँ जो हैं वो श्री कृष्ण का प्रतिनिधित्व करती हैं, लेकिन ये राजा उन शक्तियों को स्वयं को श्री कृष्ण की ओर ले जाने के लिए उसका प्रयोग करें या उनसे विपरीत जाने के लिए प्रयोग करें, ये उनकी अपनी इच्छा पर निर्भर करता है। लेकिन हाँ, जो विलक्षणता है, जो शक्ति है, ऐश्वर्य है, वो श्री कृष्ण का ही अंश का प्रतिनिधित्व करता है। <clears throat> ये इस तरह से हमें इसको समझना चाहिए। 28वें श्लोक में देखेंगे, आयुधानामहं वज्रम धेनुनामस्मि कामधुक् प्रजनश्चास्मि कंदर्पः सर्पाणामस्मि वासुकीः। तो आयुध, आयुधों में अपने आप को बताते हैं वज्र। अब ये वज्र क्या है? ये ये वज्र जो है वो इंद्र का शस्त्र है। तो ये बड़ा ही शक्तिशाली शस्त्र है, ये पल भर में बड़े से बड़े पर्वत को भी चूर्ण बना सकता है, उसका उसको चकनाचूर कर सकता है। चूंकि ये बड़ा शक्तिशाली अस्त्र है, इसलिए भगवान इसको अपना प्रतिनिधि बताते हैं। धेनु नाम अस्मि कामधुक, और गायों में सबसे जो प्रबल गाय है वो है सुरभि गाय। सुरभि गाय मतलब ये गाय ऐसी है जो किसी भी समय दूध दे सकती है, किसी भी समय आप उससे कुछ भी इच्छा प्रकट करें या आपको वह वस्तु जो है वो उपस्थित करा सकती है। तो ऐसी ही एक गाय का वर्णन श्रीमद् वाल्मीकि रामायण में भी आता है। जब विश्वामित्र जी आ, आ, जब विश्वामित्र जी वशिष्ठ मुनि के आश्रम में गए और उन्होंने वशिष्ठ जी ने विश्वामित्र जी को निमंत्रण दिया कि आइए आप अपनी सेना के साथ आइए मेरे आश्रम में, यहाँ पर आप भोजन स्वीकार कीजिए। तो जो विश्वामित्र थे उस समय तो वो मुनि नहीं थे, वो राजा थे। तो राजा के रूप में जब उन्होंने विश्वामित्र वशिष्ठ मुनि का निमंत्रण स्वीकार किया तो उन्होंने कहा कि इतनी बड़ी सेना को आप कैसे भोजन देंगे। तो ये वशिष्ठ मुनि के पास एक सुरभि गाय थी। तो वशिष्ठ मुनि ने सुरभि गाय से आग्रह किया कि वो विश्वामित्र जी की सेना के लिए प्रचुर मात्रा में भोजन उपस्थित कराए। तो वहाँ देखते हैं कि सुरभि गाय ने जो भी उनसे मांगा गया, उन्होंने प्रचुर मात्रा में पूरा भोजन उनको उपलब्ध कराया। तो फिर हम देखते हैं कि कैसे विश्वामित्र जी की और वशिष्ठ मुनि की वहाँ पर आपस में युद्ध होता है। विश्वामित्र मुनि कहते हैं कि ये गाय मुझे चाहिए, वशिष्ठ कहते हैं मैं सब कुछ दे सकता हूँ लेकिन मैं अपनी माता को नहीं दे सकता हूँ, ये गाय मेरी माता के समान है। तो आप देखते हैं कि बड़ा सुंदर वहाँ पर कथा आती है, वर्णन आता है। और इसी गाय को भगवान कहते हैं कि गायों में मैं क्या हूँ, मैं ये कामधेनु गाय हूँ, मैं ये जो हर प्रकार की कामना पूरी करती है, ये सुरभि गाय ये मेरा प्रतिनिधि है। और फिर <clears throat> प्रजनश्चास्मि कंदर्पः, प्रजन च अस्मि कंदर्पः। प्रजन की जो प्रक्रिया होती है उसमें भगवान कहते हैं कि मैं ये कामदेव हूँ। तो यहाँ प्रभुपाद जी कहते हैं कि आमतौर पर प्रजन की जो प्रक्रिया होती है उसका दुरुपयोग लोग बाग जो है वो भोग विलास के लिए करते हैं, लेकिन अच्छी संतान की उत्पत्ति करने के लिए की गई प्रजन की प्रक्रिया जो है वो वास्तव में काम कहलाती है। और ये काम जो है वो मेरा प्रतिनिधि है, ये मेरा प्रतिनिधित्व करता है। फिर सर्पाणामस्मि वासुकी ही, सर्पों में मतलब सांपों में मैं कौन हूं? मैं वासुकी सांप हूं। अब ये वासुकी सांप कौन है? ये वासुकी सांप वही सर्प है जिसका उपयोग अमृत मंथन में या जो अमृत का जो अमृत के लिए जो मंथन हुआ था, समुद्र मंथन हुआ था, इसी सर्प का उपयोग देवी देवताओं ने मंथन के लिए किया था। तो ये बड़ा ही बलशाली और बड़ा ही शक्तिशाली सर्प है। मान लीजिए कोई साधारण सी कोई रस्सी अगर लेते और चूँकि इतना बल वहाँ पर प्रयोग किया गया था तो रस्सी टूट सकती थी। तो यही वासुकी सर्प जो है वो उसने निंद्रा ले ली थी, वो सो गया था तमोगुण के प्रभाव से, और इसका उपयोग किया गया था समुद्र मंथन के दौरान। तो इसलिए भगवान यहाँ पर अपने आप को वासुकी सर्प के रूप में यहाँ पर अपने आप को बताते हैं। और अगला श्लोक हम देखेंगे। अगले श्लोक में भगवान भगवान श्री कृष्ण बोलते हैं, उनतीसवां श्लोक। देखिए, सर्पों में वासुकी थी। चलिए ये स्लाइड पूरी हुई, अगला श्लोक हम देखते हैं। अब वो कहते हैं, अनंताश्चिमी नागानाम वरुणो याद सामहम पित्राणाम अर्यमा चास्मि यमः संयमतामहम अनंताश्चास्मि नागानाम। अब पिछले श्लोक में वर्णन आया है सर्प का और इस श्लोक में वर्णन आया है नाग का। तो नाग और सर्प में क्या अंतर है? नाग के कई सिर होते हैं और सर्प का सिर्फ एक सिर होता है। तो नागों में भगवान कहते हैं मैं कौन सा नाग हूं? मैं अनंत शेष हूं। और ये अनंत शेष कौन है? इसी अनंत शेष के ऊपर भगवान जो है वो क्षीर सागर में विश्राम करते हैं, अपना आराम करते हैं। तो इस अनंत शेष के, इस अनंत शेष नाग के कई कई फन हैं, कई कई फणों वाला ये जो सर्प है। तो इसलिए नागों में कौन सा विशेष सर्प है, कौन सा विशेष नाग है, कहते हैं अनंत शेष, क्योंकि इसके कई सिर हैं। और फिर अगला कहते हैं वरुणो याद सामहम, वरुणो जलचरों में मैं वरुण देव हूँ। जलचर, जलचर मतलब जो जल में रहने वाले जो प्राणी हैं उनमें अपने आप को ये वरुण देव बताते हैं। तो वरुण देव जो ये जो वाटर बॉडीज होती हैं, जो जल, जल के जितने भी स्रोत हैं उनके अधिष्ठाता देव हैं और ये बड़े शक्तिशाली हैं। और भागवतम में कथा भी आती है कि जब नंद महाराज एक बार स्नान करने के लिए गए तो चूंकि वह समय थोड़ा अशुभ था, यूजुअली वैदिक साहित्य में, वैदिक सभ्यता में आरंभ में दिन के शुरुआती मुहूर्त में ही स्नान करने का प्रावधान है, लेकिन नंद महाराज उस दिन कुछ पहले ही चले गए और वो समय जो था वो शुभ नहीं था। तो ये जो वरुण देव हैं, इनके सैनिकों ने इन नंद महाराज का अपहरण कर लिया। तब श्री कृष्ण जो है वो नंद महाराज को इन, इन वरुणों के, वरुण देव के चंगुल से वो छुड़ा कर लाते हैं। तो वरुण देव जो है उनको प्रणाम करते हैं, श्री कृष्ण को कहते हैं कि मैं बड़ा कृतार्थ हुआ, मुझे आपके दर्शन हुए, और वो नंद महाराज को छोड़ देते हैं। तो ये वरुण देव जो हैं बड़े शक्तिशाली देवता हैं और जलचरों में, एक्वेटिक्स में ये भगवान का प्रतिनिधि करते हैं। पितरों में अर्यमा, पितरों में अर्यमा हूं। अब ये जो पितृलोक होता है उनके अधिष्ठाता देव का नाम है अर्यमा। तो आप ये पूछेंगे पितृ कौन है? पितृ मतलब हमारे जो पूर्वज हैं, जो पुरखे हैं, वो कहाँ जाते हैं मृत्यु के बाद? पितृलोक में जाते हैं। तो आप पूछेंगे कि भाई क्या सभी पितृलोक में जाते हैं या मतलब कैसे है? कई बार आप कहते हैं कि कोई भगवत धाम जाता है, कोई स्वर्ग जाता है, कोई यहाँ जाता है, कोई वहां जाता है। तो ये पितृलोक क्या है? पितृलोक में क्या अंतर है, स्वर्ग में क्या अंतर है, इनमें क्या अंतर है? तो देखिए कि यहाँ वैदिक सभ्यता में अधिकतर लोग जो हैं वो पुण्य का जीवन जिया करते थे और कोई व्यक्ति यदि औसत पुण्य का जीवन जीता था तो वह पितृलोक में जाया करता था और उस पितृलोक के अधिष्ठाता देव का नाम है अर्यमा। और जो व्यक्ति एवरेज पुण्य से ज्यादा अच्छा पुण्य जीवन बिताते थे वो स्वर्गलोक में जाया करते थे और जो भगवत प्राप्ति कर ले कर लेते थे वो वैकुंठ में जाते थे या गोलोक गोलोक धाम जाया करते थे। तो इस तरीके से आप ये समझ सकते हैं। लेकिन पितरों में ये स्वयं को वहां कर जो अधिष्ठाता देव हैं अर्यमा, वो कहते हैं कि ये मेरा प्रतिनिधि है।
नियमों के निर्वाहक में यम, नियमों के निर्वाहक में मैं यम हूँ। क्या बोलते हैं यहाँ पे? यमः संयमतामहम। तो नियमों के निर्वाहक, नियम मतलब जैसे वैदिक जीवन में भगवान ने अधिक विधि विधान बताए हैं और हम यदि उन विधि विधानों का पालन करते हैं तो हम सुखी रहते हैं। यदि हम विधि विधानों की अवहेलना करते हैं तो कौन दंडित करता है? यमराज दंडित करते हैं। तो नियमों के निर्वाहकों में, मतलब नियमों का पालन कराने में, उनका सुचारू रूप से पालन कराने में यदि कोई व्यक्ति उसका अधिष्ठाता देव है तो है यमराज। तो भगवान कहते हैं कि यम जो है वो नियमों के निर्वाहकों में मेरा प्रतिनिधि है। आइए तीसवां श्लोक देखते हैं। प्रहलादाश्मी दैत्यानां कालः कलयातमहं मृगाणां च मृगेन्द्रोऽहं वैनतेयश्च परिणा पक्षिणाम। दैत्यों में मैं कौन हूँ? मैं प्रहलाद हूँ। तो मैंने कक्षा के आरंभ में बताया कि दिति के जो पुत्र थे वो हुए दैत्य, अदिति के पुत्र हुए आदित्य, यानी कि देवता। तो दैत्य जो हैं वो असुरी स्वभाव के होते हैं, वो भगवान के साथ कोऑपरेट करके नहीं रहते हैं। असुरों जो होते हैं वो भगवान के सुर में अपना सुर नहीं मिलाते हैं, इसीलिए उनको असुर कहते हैं। लेकिन प्रहलाद जो थे वो असुर के पुत्र थे। हिरण्यकश्यप कौन था? असुर था। लेकिन प्रहलाद जो थे वो एक विशेष प्रकार के असुर थे, वो भगवान के अनन्य भक्त थे। इसलिए भगवान कहते हैं कि दैत्यों में मैं कौन हूं? मैं प्रहलाद हूं। कालः कलयतामहम, काल, कलयतामहम, कलयतामहम मतलब दमन करने वालों में मैं क्या हूं? मैं समय हूं। देखिए, समय की एक विशेषता होती है कि समय धीरे धीरे सब कुछ नष्ट कर देता है। समय के प्रभाव के आगे कोई भी नहीं बचा है। समय हर चीज को अवधि के जैसे जैसे वो बीतती है वो नष्ट कर देता है। कोई भी वस्तु हो, कोई भी प्राणी हो, इस जगत में समय बहुत ही बलवान है। तो दमन करने वालों में है, नष्ट करने वालों में मैं कौन हूं? मैं समय हूं। तो भगवान इस भौतिक जगत में अपनी शक्ति कैसे यहाँ पर दिखाते हैं? समय के रूप में वो दिखाते हैं। हर वस्तु जो है वो कालांतर में नष्ट हो जाती है। मृगाणाम च मृगेंद्रोहम, है, पशुओं में मैं क्या हूं? मैं सिंह हूं। अब सिंह कौन है? जंगल का राजा है। सिंह जब हम देखते हैं तो उसके अंदर एक एक विशेषता है, एक विशेषता है जो आकर्षित करती है। तो जितनी भी ये विभूतियां हैं ये सब आकर्षित करने वाली हैं, लेकिन ये आवश्यक नहीं है कि ये सभी विभूतियां हमें भगवान की ओर ले जाएं। यदि हम इन विभूतियों का प्रयोग, जब हम, यदि जो व्यक्ति जो जिसके पास ये विभूति है, यदि उसका प्रयोग भगवान तक जाने में करे तो वो भगवान तक ले जाती है, भगवान से विपरीत करे तो भगवान के विपरीत ले जाती है। लेकिन विभूति भगवान का जो ऐश्वर्य है उसका अंश मात्र है। इसी प्रकार से मृगाणाम च मृगेंद्रोहम, सिंह जो है वो जंगल का राजा है, उसको जब हम देखते हैं तो एक विशेष आकर्षण होता है। जब भी हम चिड़ियाघर जाते हैं तो जब भी शेर के पिंजरे के पास जाते हैं तो लगता है कि हाँ किसी पशु को हमने देखा है। एक उसके अंदर एक निर्भीकता है, एक निडरता है, है एक एक जिसे कहते हैं ना एक बोल्डनेस जो हम उसमें देखते हैं सिंह के अंदर, वो वास्तव में भगवान कह रहे हैं कि ये मेरा प्रतिनिधि है। और फिर वैनतेयश्च पक्षीणाम, हम्म, पक्षियों में मैं कौन हूँ? वैनतेय। वैनतेय मतलब गरुड़। अब इनको वैनतेय क्यों बोलते हैं? क्योंकि इनकी माता का नाम क्या था? इनकी माता का नाम था विनती। तो ये गरुड़ जो हैं ये भगवान के ही अपने वाहन है, भगवान के ही अपने वाहन है। इसलिए भगवान यहाँ कहते हैं कि पक्षियों में मैं गरुड़ हूँ। और ये गरुड़ कोई साधारण पक्षी नहीं है, बड़ा ही असाधारण पक्षी है। तो एक कथा आती है वैदिक साहित्य में कि जहाँ ये जो गरुड़ जी की जो माता थी जिनका नाम विनती था, और सर्पों की जो माता थी वो आपस में सखियाँ थी। लेकिन जो सर्पों की माता थी उन्होंने छल से गरुड़ जी की जो माता विनती थी उनका अपहरण कर लिया, उन्हें बंदी बना लिया। तो उनको छुड़ाने के लिए उन्होंने ये मांग रखी कि आप आ, हमें स्वर्गलोक से अमृत जो है हमें प्राप्त कराएँ। इस प्रकार से कथा चलती है वहाँ पर। और अंत में गरुड़ जी जो है वो इतने विशाल और इतने शक्तिशाली पक्षी हैं कि वो स्वर्ग भी चले गए, वहाँ से इंद्र से अमृत भी झपट कर ले आए और उन्होंने अपनी माता को छुड़ा भी दिया। तो ये बड़े ही शक्तिशाली पक्षी हैं, इसलिए भगवान श्री कृष्ण बोलते हैं पक्षियों में मैं कौन हूँ? मैं वैनतेय हूँ। वैनतेय मतलब गरुड़। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि कैसे यहाँ भगवान श्री कृष्ण अलग अलग श्रेणियों को यहाँ पर बता रहे हैं और उस श्रेणी में से एक एक बात को यहाँ पर वो आइडेंटिफाई करते हैं और उसको आइडेंटिफाई करने के बाद बताते हैं कि ये मेरा प्रतिनिधि करता है, इसको जब तुम देखो तो तुम्हें इससे मेरा स्मरण हो। और इस प्रकार से वे अर्जुन को अब समझा रहे हैं। तो चूँकि अब समय हो गया है, सवा छह बज गए हैं, तो मैं कक्षा को यहीं विश्राम दूँगा। मेरी इच्छा तो ये थी कि मैं आज पूरे श्लोक आपके सामने प्रस्तुत करूँ, लेकिन ये डिटेल्स जो हैं वो बड़ी मनोरंजक हैं, बड़ी आकर्षित करने वाली हैं, इसलिए मैं चाहता था कि आपके साथ ये सारी की सारी जो बारीकियाँ हैं इन श्लोकों की वो आपके साथ साझा करूँ। तो थोड़ा इसलिए समय लगा रहे हैं, आशा है आपको आनंद आया होगा। और बाकी की जो इकतीसवें श्लोक से जो श्रेणियाँ हैं और जो उनका विवरण है वो हम अगली कक्षा में हम आपके सामने प्रस्तुत करेंगे। तो तब तक के लिए आपके साथ बहुत बहुत धन्यवाद। हरे कृष्णा। और यदि आपका भी कोई प्रश्न हो तो आप पूछ सकते हैं। श्रीमद् भगवत गीता की जय, श्रील प्रभुपाद की जय। बहुत बहुत धन्यवाद।
बताइए, कोई प्रश्न है आपका? पहले तो बताइए कि आनंद आया कि नहीं आया, या ये लगा कि भाई इतनी लंबी लिस्ट लेके बैठ गए प्रभु जी। आ,
बहुत आनंद आया जी, बहुत ज्यादा आनंद आया। एक एक बात का बहुत अच्छे से खोल के बताया आपने, बहुत आनंद आया।
हाँ, अधिकतर क्या होता है कि ये श्रेणियां जो हैं वो यूजुअली बड़ा जल्दी कवर कर लेते हैं और गहराई में नहीं जाते हैं। तो मैंने सोचा कि आज थोड़ा वैदिक साहित्य की जानकारी आप सब लोगों को मिले, तो हमने थोड़ा विस्तार से चर्चा करने का प्रयास किया।
हाँ जी, बहुत अच्छी जानकारी दी, बहुत ही अच्छी। एक एक विभूति का ऐसे सोचते थे क्या होती है विभूति, आज पता चल गया अच्छे से आपने।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।
हाँ बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
बहुत अच्छा लगा प्रभु जी।
It gives you details of our Vedic literature and puts lot of loose ends together. सब जुड़ जाती हैं ये बातें सुन सुन के।
जी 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 जी। तो आपको ये श्लोक पढ़ के अब थोड़ा सा आप कनेक्ट कर पाएंगे। आप जब तात्पर्य पढ़ेंगे प्रभुपाद जी के तो आपको पता लगेगा कि वास्तव में कौन सी वस्तु क्या है और क्यों भगवान यहाँ पर इन्हें बता रहे हैं कि ये मेरा प्रतिनिधि है।
हाँ।
बहुत बहुत ही सुंदर व्याख्या की गई आज, बहुत ही सुंदर।
चलिए प्रभु जी, बहुत बहुत धन्यवाद। यदि कोई अरे करतार
हरे कृष्णा।
हरे कृष्ण प्रभु जी, हरे कृष्ण प्रभु जी,
राव जी, हाँ हाँ प्रभु जी, एक एक मिनट।
बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगा,
अच्छा प्रभु जी, बहुत बहुत धन्यवाद। यस कर करतार ताऊ जी, आप कुछ कह रहे थे?
बहुत बढ़िया।
हाँ जी, हरे कृष्णा जी, आपकी परमिशन, बाकी सब संतों की परमिशन।
हाँ अवश्य जी, अ- अवश्य जी।
एक चीज सिर्फ मैं करूंगा कार्तिका के बारे में, आपने उनका स्कंद भी नाम बताया, उनकी विशेषता क्या है कि वो क्यों इतने शक्तिशाली हैं।
हाँ जी, हाँ जी,
उनका जन्म एक स्पेसिफिक पर्पस के लिए पैदा किया गया था।
हाँ
क्यों आसुर का नाम भूल रहा हूं मैं, राक्षस का, उसने वरदान लिया हुआ था कि मेरे को पांच तत्वों वाला सृष्टि में कोई नहीं मार सके, तो इसलिए कार्तिका छह तत्वों के थे।
हाँ हाँ हाँ, अच्छा अच्छा अच्छा,
एक तत्व उनमें एक्स्ट्रा था, वो भी मैं भूल रहा हूँ। वो महादेव जी ने स्पेशली उसको इसलिए छह तत्वों का बनाया था और उसको ही जाके उसका वध करना पड़ा था।
जी जी जी,
That was his purpose of his जन्मा।
ओके ओके ओके, चलिए, अच्छी जानकारी जी, धन्यवाद।
तो हाँ जी, हरे कृष्ण। हाँ जी, हरे कृष्ण।
ओके, अच्छा जी, और कोई प्रश्न है?
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हाँ राकेश जी बताइए।
हरे कृष्णा प्रभु जी।
प्रभु जी ये ये कपिल मुनि को तो
हाँ कमला जी।
हाँ, बहुत हमारा सौभाग्य है कि हम लोगों को बहुत सुनने को मिल रहा है।
अच्छा जी,
हाँ, बहुत आनंद आता है हमारे को।
धन्यवाद माता जी, धन्यवाद।
हाँ।
राकेश जी आप कुछ पूछ रहे थे?
प्रभु जी कपिल मुनि तो विष्णु भगवान का ही अवतार थे ना?
जी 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 जी,
जी।
विष्णु भगवान का ही अवतार थे। तो चूंकि वे अवतार थे, भगवान का ये एक्सपेंशन है, अवतार जो होते हैं भगवान की एक शक्ति होती है, तो इसलिए भगवान श्री कृष्ण कह रहे हैं कि मेरी एक विभूति है, और सिद्ध सिद्ध बताते हैं उन्हें, सिद्ध पुरुष बताते हैं।
जी। जी प्रभु।
उनके पास अनेक सिद्धियां थी।
हरे कृष्ण प्रभु जी।
यस प्रभु जी।
हरे कृष्ण प्रभु जी बहुत बढ़िया बहुत अच्छा लगा। विभूतियों के बारे में जानने के लिए बहुत अच्छा लगता है।
जी।
पर मेरे को ये पूछना था एक क्वेश्चन था कि सभी श्लोक में चौबीस नंबर का श्लोक और सत्ताईस नंबर का श्लोक में तीन आइटम आती है बाकी हर एक श्लोक में चार आइटम आती है।
हाँ जी। हम्म। हाँ जी हाँ जी, ऐसा तो है। तो ये तीन और चार मेरे ख्याल इसमें तो कोई अलग से कोई मतलब टेक्निकल बात नहीं है। ये तो श्लोक श्लोक की जो संरचना की जाती है उसमें जो शब्दों का चुनाव होता है के हिसाब से किसी किसी संरचना में तीन आइटम फिट बैठती हैं, किसी में चार फिट बैठ जाती हैं।
<laughs> हाँ जी हाँ जी। अच्छा अच्छा अच्छा। नहीं मैंने ऑब्जर्वेशन किया तो ये लगा पता लगा।
तो उस तरीके हाँ हाँ जी हाँ जी, किसी में तीन है, किसी में चार है, बराबर।
तो मैंने पूछ लिया। बाकी बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत मज़ा आया।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत धन्यवाद जी।
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हाँ माता जी,
प्रभु जी जो उनतीसवें श्लोक में वो नियमों का वो यम का है वो कुछ कंफ्यूजन है उसमें।
कौन सा श्लोक बताया आपने?
उनतीस
बत्तीस,
उनतीस उनतीस ट्वेंटी
उनतीस, अच्छा उनतीस, नियमों, अच्छा नियमों का निर्वाहक। तो देखिए, जो भगवान के विधि विधान की जो अवहेलना करने वाले हैं उनको दंड कौन देते हैं?
हाँ जी।
यमराज देते हैं, है ना। तो कोई भी विधि विधान है वो या तो आराम से कोई उसका पालन करे तब तो अच्छी बात है, लेकिन अगर अगर कोई पालन नहीं करता है तो उसको दंडित कौन करते हैं? यमराज करते हैं। तो इसलिए वो भगवान बोलते हैं कि नियमों का जो निर्वाहक करने वाले हैं, जो उसका निर्वाहन करने वाले हैं, उनमें मैं कौन हूँ? मैं हूँ यम, मैं हूँ यमराज। तो आ, ऐसे अनेक जीव हैं जो दुष्टों को दंड देते हैं, किंतु इनमें यम प्रमुख हैं। यम पृथ्वी लोक के निकटवर्ती लोक में रहते हैं। मृत्यु के बाद पापी लोगों को वहाँ ले जाया जाता है और यम उन्हें तरह तरह का दंड देने की व्यवस्था करते हैं। प्रभुपाद जी ने तात्पर्य में लिखा है इस प्रकार से।
प्रभु ये कौन से नियम है जिनका पालन करना चाहिए?
वैदिक साहित्य में लिखे हैं माता जी, शास्त्रों में ये सब नियम बताए गए हैं अलग अलग। आप भगवत गीता पढ़ेंगी, आप बहुत ज्यादा वेदों में ना जाएँ, आप भगवत गीता के जो नियम बताए गए हैं उन्हें आप पालन कर लें, आप यमराज से बची रहेंगी।
हरे कृष्णा प्रभु जी। हाँ।
हरे कृष्णा माता जी।
हाँ, ये जानकर अच्छा लगा, इसलिए हम देखते हैं कि सब लोग ये सभी चीजों की पूजा करते हैं क्योंकि उसमें आ, वो भगवान से रिलेटेड है।
हाँ जी,
हाँ।
हाँ, लेकिन भगवान नहीं है,
भगवान नहीं है, हाँ।
लेकिन भगवान नहीं है। तो श्री कृष्ण की उपासना और इन चीजों की उपासना में अंतर है। ऐसा नहीं है कि वो भगवान कहते हैं कि पशुओं में मैं सिंह हूँ तो आपने अपने पूजा घर में एक शेर की तस्वीर लगा ली या चिड़ियाघर जाके आपने शेर की आरती उतारना शुरू कर दिया, ऐसा नहीं है।
हम्म, हाँ।
हाँ जी,
Prabhuji,
Yes Mata ji.
I've always wondered about this Indra. Why is he the uh, king of the gods? He is uh, known for all the wrong reasons.
<laughs> नहीं, ऐसा है माता जी, ये वास्तव में देवता हैं और सत्वगुणी व्यक्ति हैं और अधिकतर जो है वो अधिकतर जो है ये अच्छे ही कार्य करते हैं, लेकिन हमारे शास्त्रों में कई बार जहाँ इनका वर्णन आता है तो वो रॉन्ग रीजंस के लिए ही आता है। तो भगवान के लिए, भगवान को बड़े प्रिय हैं, लेकिन प्रिय होने का अर्थ ये नहीं है कि ये गुणों से बाहर हैं, सत्व रजस और तमस से परे हैं, ऐसा नहीं है। तो इंद्र जी जो हैं वो आपने बिल्कुल ठीक कहा कि वैदिक साहित्य में कई बार उल्टे सीधे कामों के लिए भी कई बार इनका वर्णन आता है, लेकिन वो एक विशेष एक तरीके से परिस्थितियाँ हैं जहाँ इनका वर्णन आता है।
अगर समय हो तो एक टिप्पणी और कर सकता हूँ।
बोलिए प्रभु जी।
हाँ ये कुबेर के बारे में, ये अपने रावण जी के ये कजन ब्रदर हैं और ये सबसे वो हैं, सबसे संपत्ति के मालिक हैं।
हाँ जी। हाँ। हाँ हाँ। हाँ जी हाँ जी।
तो रावण जी ने बहुत तप किया था कि मैं एक सोने का घर बना के दूँगा महादेव को।
संपत्ति के मालिक। हाँ। हाँ।
तो फिर उन्होंने कुबेर से रिक्वेस्ट करी थी कि मेरे को आप इतना सोना दो जिससे मैं महादेव का कैलाश पर्वत पे बनाऊँ।
हम्म।
तो उन्होंने बोला, मैं सोना तो तुमको दे दूँगा, पहुंचाऊँगे कैसे?
जी।
कहते वो मैं कर लूँगा।
हम्म। हम्म।
वो फिर उन्होंने अपने समय उससे अपनी तान से अपना इतना उसमें म्यूज़िक उन्होंने किया, उससे उन्होंने उस, उससे सारा सोना वहाँ पहुँचाया कैलाश पर्वत पे और उनका सोने का बनवाया।
जी। जी।
तो बहुत प्रिय थे महादेव को।
ओके ओके। अच्छा अच्छा, चलिए, बहुत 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 धन्यवाद जी, आपसे काफी जानकारी मिल रही है।
हरे कृष्ण जी, हरे।
चलिए।
ये सब आपका कृपा है। गुरु कृपा के बिना कुछ नहीं होता। गुरु पूर्णिमा में बहुत कुछ आपके लिए तैयार किया हुआ था, आपकी प्रशंसा के लिए, पर समय नहीं मिला।
महाराज। अच्छा। अच्छा, नहीं नहीं, कोई बात नहीं, मैं मैं प्रशंसा के योग्य नहीं हूँ।
क्योंकि
प्रशंसा के योग्य जो है उनका उनका चित्र आपके सामने इस समय प्रस्तुत है।
नहीं नहीं, देखो
प्रभुपाद जी के ही कृपा से हम कर पा रहे हैं, वास्तव में तो वही।
नहीं, वो तो देखो, वो गुरुओं के गुरु हैं, लेकिन अब एक तो हमने उनको चोले में नहीं देखा, हमने तो चोले में आपको ही देखा है।
हाँ जी।
और दूसरा क्या है कि वाकई गुरु पूर्णिमा पे काफी कुछ गुरु के लिए, प्रशंसा के लिए बहुत कुछ तैयार किया था, पर ठीक है।
अच्छा, मेरा मेरा सौभाग्य प्रभु जी, आपका आशीर्वाद, आपका प्रेम बहुत उत्तम।
हाँ जी हाँ जी, बस बस वही गुरु ब्रह्मा, गुरु विष्णु, गुरु देवो महेश्वर, गुरु साक्षात पर ब्रह्मा, तस्मै श्री गुरुवे नमः।
जी। चलिए महाराज।
श्रील प्रभुपाद
आपको बहुत सारा श्रील प्रभुपाद की जय।
हाँ चलिए।
आपको
चलिए तो अभी हम कक्षा का यहीं समापन करते हैं विश्राम देते हैं और अगली कक्षा में पुनः आप आइएगा और आगे की जो विभूतियाँ हैं उनमें कई बहुत बड़ी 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 रोचक हैं और उन्हीं का वर्णन हम आगे बढ़ाएँगे और अगली कक्षा में हम इस अध्याय को पूर्ण रूप से समाप्त करने का प्रयास करेंगे। चलिए जी बहुत बहुत धन्यवाद। हरे
हरे कृष्ण प्रभु जी।
हरे कृष्णा प्रभु जी
हरे कृष्ण।
हरे कृष्णा प्रभु
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हरे हरे कृष्ण।
हरे कृष्णा हरे कृष्ण।
सभी संतों को हरे कृष्ण।
Thank you.
सब संतों को
हरे कृष्णा जी हरे कृष्णा प्रभु जी।
Hare Krishna Prabhu ji thank you
Hare Krishna.
Hare Krishna Prabhu ji.
Hare Krishna Sanjeev Prabhu welcome.
Hare Krishna Prabhu ji धन्यवाद।
Hare Krishna. Hare Krishna Ashok Prabhu ji welcome sir.
Hare Krishna Prabhu
Hare Krishna Hare Krishna Chandrika Mata ji.
Hare Krishna.
और, और कौन है?
नमस्कार।
हरे कृष्णा शशि जी।
हरे कृष्णा
हरे कृष्णा नाना जी हरे कृष्णा। अच्छा जी धन्यवाद।